Hello students, welcome to all rounder BSS. All rounder BSS के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो चलो बच्चों, करते हैं इस मॉडल पेपर को सॉल्व। अब इसके अंदर देखो बेटा, सबसे पहले जो दे रखा है यहाँ पर ऑप्शन आपके रोल नंबर भरने का, तो यहाँ पर आपने रोल नंबर भर सकते हैं। ऐसे टू, यहाँ पर लिख दिया two four seven eight nine three five, जो भी आपके रोल नंबर यहाँ पर भर दीजिए। फिर उसके बाद अपना नाम जैसे कि कैपिटल लेटर में भर सकते हैं, जैसे मैं अपना नाम यहाँ पर भर दिया मैंने पूरन सिंह, ठीक है। और यहाँ पर आपके जो भी साइन हो इस तरह से साइन करके भर सकते हैं आप। और कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन है, इनको पढ़ना होता है। उसके बाद में जो आपका लैंग्वेज वाला सेक्शन है, जिसमें हिंदी के पंद्रह क्वेश्चन रहेंगे और इंग्लिश के पंद्रह क्वेश्चन, फिर उसके बाद में मैथ के और साइंस के क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है। उसके बाद में जैसे ही सबसे पहले हिंदी का सेक्शन है, इसमें पहला क्वेश्चन है, क्या कह रहा है इस पहले क्वेश्चन में, निम्नलिखित तत्सम तद्भव शब्दों के युग में त्रुटि त्रुटिपूर्ण है, मतलब किसमें त्रुटि है, गलती है, वो आपको बताना है कि किसमें गलती है वो आपको प्रॉपरली बताना है। तो यहाँ पर एक है आपके गोमय गोबर, क्षीर खीर, सपत्नी सौत और पर्यटक पटरी। तो सपत्नी और सौर, क्षीर सीर, गोमय गौर, गोबर, ये तो जो है एक दूसरे के तुकमिनाज वर्ड है, ठीक है, शब्द युग्म है। लेकिन पर्यटक पर्यटक पटरी जो है कोई शब्द युग्म जो है शब्दों के युग्म नहीं बन रहा है, तो सी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सीमा कुत्ते से डरती है, इस वाक्य में कौन सा कारक है? पहला ऑप्शन है अपादान कारक, बी है करण कारक, सी है कर्म कारक और डी है संबोधन कारक, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, अप, अ, अपादान हो जाएगा। अपादान से यहाँ पर करेक्ट क्या हो जाएगा, ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, अपादान कारक। अपादान नहीं है, अपादान है, ठीक है बेटा। अगला क्वेश्चन है कि ये जो दुष्कर लिखा हुआ है, इस दुष्कर शब्द में जो उपसर्ग, उपसर्ग मतलब जो किसी के आगे लगता है, तो उपसर्ग क्या है वो आपको बताना है इस दुष्कर में। उपसर्ग क्या है, एक है दुष स षटकोण वाला, एक दुष स सपेरा वाला, एक दुष स स श स स के अंदर यहाँ पर आपको बताना है, या फिर कोई नहीं है इनमें से, ए बी सी डी, कौन सा होगा करेक्ट आंसर में से? स। ज्यादातर बच्चे क्या सोचते हैं कि ये वाला स दिख रहा है तो ये होगा, पर असली में दुष्कर के अंदर जो स रहता है वो ये वाला रहता है, यानी कि बी जो है हमारा करेक्ट आंसर है। ओके क्लियर, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बेटा।
अगला क्वेश्चन नंबर फोर है, हनुमान का पर्यायवाची शब्द। अब बच्चे क्या करते हैं, ये नहीं पे ध्यान नहीं देते, पर्यायवाची शब्द नहीं है तो हनुमान को पवन सुत बोलते हैं इसलिए सीधा लिख देंगे, या मारुति दिखेगा तो कोई एक टिक देंगे, यहाँ कोई भी टिक कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है कि बच्चे जल्दबाजी में ऐसा करते हैं, क्वेश्चन को ढंग से पढ़ना जरूरी होता है। तो क्वेश्चन क्या है, हनुमान का पर्यायवाची शब्द नहीं है, हनुमान का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो इसके अंदर जो ऑप्शन है, एक है पवन सुत, ये तो हनुमान जी का पर्यायवाची शब्द है, मारुति नंदन भी है, विनायक, विनायक किसका है, गणेश जी का पर्यायवाची शब्द है, तो मतलब हनुमान जी का तो नहीं है, तो बी हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा शब्द उदार का विलोम है? उदार मतलब दयालु, उदार का विलोम जो है वो आपको बताना है। तो एक है कठोर, एक अपव्यय, एक निर्भय और एक अनुदार। जो उदार ना हो तो वो क्या हो जाएगा, अनुदार हो जाएगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। कठोर भी सही है लेकिन अनुदार जो है ये भी ज्यादा सही है। अगला है अवसर का लाभ उठाना। क्या लिखा है बेटा, अवसर का लाभ उठाना के लिए उपयुक्त है। तो यह मुहावरे और लोकोक्तियां कई होती है, उसमें से क्वेश्चन आता है अवसर का लाभ उठाना। तो इसमें पहला ऑप्शन है बहती गंगा में हाथ धोना, आकाश पाताल एक करना, फूलों ना समाना, या फिर अंगारों पर पैर रखना। तो सही आंसर क्या है, अवसर का लाभ कब उठाते हैं, जब बहती गंगा में हाथ धो देते हैं, ठीक है। गंगा यहाँ बह रही थी, फटाफट से हाथ धो लिए। बहती गंगा में हाथ धोना मतलब अवसर का क्या करना, लाभ उठाना, ठीक है। ये क्या हो जाएगा सिक्स्थ का ए। अगला क्वेश्चन है question number seven. Question number seven में बोल रहा है बारह सिंगा शब्द में समास है। क्या कह रहा है, बारह सिंगा शब्द में समास है। तो यहाँ पर कौन सा समास है, बहुव्रीहि समास है। ये ऑप्शन है आपका बहुव्रीहि समास, दूसरा है कर्मधारय समास, सी है अव्ययी भाव समास और डी है द्वंद्व समास। ए बी सी डी, तो कौन सा करेक्ट होगा? तो इसका सही आंसर है बेटा आपके बहुव्रीहि समास। क्या होगा, ए, बहुव्रीहि समास इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन है, पढ़ते हैं इसको कि निर्देश प्रश्न संख्या आठ से दस के लिए दिए गए हैं। दिए गए गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए और नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए, ठीक है। क्वेश्चन दे रखे उनका उत्तर देना है और इस गद्यांश को पूरा पढ़ना है। गद्यांश क्या है, जहां तक मैं समझता हूं मेरी आत्मिक शक्तियों के विकास में बार्सिलोना और उनके निवासियों का सबसे सुंदर चित्रण भी, आगे उधर लिखा हुआ है, यहाँ पर सबसे सुंदर चित्रण भी सहायक नहीं हो सकता था। श्योमका और फेका को पीटर्सबर्ग पीटर्सबर्ग के जलमार्गों को जानने की क्या ज़रूरत है? अगर जैसी की संभावना, जैसा कि संभावना है, वे वहाँ कभी भी नहीं जा पाएंगे। अगर शिवमका को वहाँ कभी जाना होगा भी तो उससे, उसे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि उसने यह स्कूल में पढ़ा था या नहीं, क्योंकि तब इन जलमार्गों को वह व्यवहार में जान ही जाएगा और अच्छी तरह जान जाएगा। मैं नहीं समझ सकता कि उसकी आत्मिक शक्तियों के विकास में इस बात की जानकारी से कोई मदद मिल सकती है कि वोल्गा में सन से लदे जहाज नीचे की ओर जाते हैं और अलकतरे से लदे जहाज ऊपर की ओर, कि दुबोका नाम का एक बंदरगाह है या फिर कि फला भूमिगत परत फला जगह तक जाती है, यही कि समोयेद लोग बारहसिंगा गाड़ियों पर सफ़र करते हैं वगैरह वगैरह। तो इसमें कवि क्या कहना चाह रहा है कि किसी देश के अंदर अगर कोई चीज़ पढ़ाई रही जा रही है तो उसका प्रैक्टिकल पर्पज़ होना चाहिए। अगर वहाँ, अगर इसमें इस तरह से पढ़ाया जा रहा है तो यहाँ पर दो बच्चे हैं, ठीक है, एक का नाम है फेका और एक का नाम है पीटर्स, पीटर्सबर्ग। तो इन दोनों को एक कोई जगह के बारे में जैसे कि बताया जा रहा हो कि जलमार्गों को जानने की कहाँ ज़रूरत है, सॉरी ये ये पीटर्सबर्ग किसी का नाम नहीं है, बच्चे का नाम नहीं है, बच्चे का नाम है शिवमका और फीके। और ये कह रहे हैं कि पीटर्सबर्ग में जो समुद्री जहाज वगैरह जाने के रास्ते वगैरह आए कि उनके बारे में जान के क्या करेंगे, उनके सिलेबस में इसको डालने से क्या फ़ायदा। और ये कहना चाह रहा है कि अगर वो मान लो वहाँ पर कभी ज़िंदगी में जाएंगे तो है नहीं, और अगर वहाँ जाएंगे भी तो उनको बता के क्या फ़ायदा, वो उधर जाकर व्यवहारिक प्रैक्टिकली जाकर देख लेंगे और उस समय तो उनको बहुत ज़्यादा याद होगा बताने से बजाय, है ना। तो इससे उनके कोई लाइफ में जो है उनके गोल अचीव वगैरह करने में इसकी कोई सहायता नहीं हो पाएगी। और ऐसी कई सारी चीज़ें उसने उदाहरण देकर समझाई कि जैसे कि दुबोका का दुबोका नाम का एक बंदरगाह है, एक जो है सी पोर्ट है, या फिर फला जगह है यहाँ से शुरू होती है वहाँ तक जाती है, या सामोयेद लोग बारहसिंगा गाड़ियों पर सफ़र करते हैं वगैरह वगैरह। कई तरह अलग अलग एक कोई जनजाति है जो बारहसिंगा वाली गाड़ियों के ऊपर सफ़र करते हैं। तो इसमें मतलब क्या फ़ायदा होगा इनको बताने का, ठीक है, ऐसा मतलब लेखक कह रहा है। चलिए क्वेश्चन आंसर पढ़ते हैं। शिवमोगा और फेद का क्या है? कर्मचारियों के नाम, शहरों के नाम, शिक्षकों शिक्षकों के नाम या फिर विद्यार्थियों के नाम। तो यहाँ पर ये जो है पढ़ने वाले बच्चे तो यही है, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा सही आंसर?
जो सही है वो हो जाएगा आपका डी। ये विद्यार्थियों के नाम है तो इनको क्यों पढ़ाया जा रहा है, ऐसा कौन कह रहा है? लेखक कह रहा है, शिवमोगा और फेद का है। अगला क्वेश्चन है, लेखक के अनुसार वह पढ़ाई निरर्थक है। कैसी पढ़ाई जो है लेखक के अनुसार निरर्थक है? इसमें ऑप्शन है आपके पास, जिसका उपयोग बच्चे अपने रोजमर्रा के जीवन में ना करते हो वो पढ़ाई निरर्थक है। दूसरा, जिसमें जल मार्गों के बारे में नहीं पढ़ाया जाता वो निरर्थक है। ये तो बिल्कुल उल्टी बात हो गई, तो ये वाला ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता। जानकारी नहीं दी जाती, ये वाला ऑप्शन भी नहीं हो सकता। और तीसरा ऑप्शन क्या है, जो बंदरगाहों के बारे में ना बताए, ये भी ऑप्शन नहीं है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए, जिसका उपयोग बच्चे अपने रोजमर्रा के जीवन में ना करते हो उनके बारे में जो है ना पढ़ाया जाए तो वो पढ़ाई निरर्थक है। लेकिन लेखक के अनुसार वह पढ़ाई निरर्थक है जिसका उपयोग बच्चे अपने रोजमर्रा के जीवन में, डेली लाइफ शेड्यूल में ना कर पाते हो। चलिए अगला क्वेश्चन है, निवासी का बहुवचन रूप है। क्वेश्चन नंबर टेन, निवासी का बहुवचन रूप है निवासों, निवासियों, निवासी या निवासिये। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बेटा? निवासियों। ठीक है, ये इसके ऊपर आ गया ना, हम्म, क्या हो जाएगा? बी अपना करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है बेटा कि क्वेश्चन नंबर इलेवन और ट्वेल्व जो है आपको ये बताना है त्रुटियाँ कहाँ पर है, यहाँ मिस्टेक्स कहाँ है, उसको आपको सही करना है। जैसे कि इसमें क्या कह रहा है कि दिए गए वाक्य में से कुछ त्रुटियाँ हैं और कुछ ठीक है। वाक्य में जिस भाग में त्रुटियाँ हो उस विकल्प का चयन कीजिए। इसमें ऑप्शन है आपके पास, जैसे कि इक्कीसवीं सदी के शुरुआती वर्ष तक ग्रामीण भारत को शहरों की तुलना में, ठीक है, ये शब्द है, इक्कीसवीं सदी के शुरुआती वर्ष तक ग्रामीण भारत को शहरों की तुलना में, ऐसे करके सब छोड़ दिया। फिर अगला वर्ष शब्द है काफी पिछड़ा माना जाता था, जहां सीमित अवसर एवं संसाधन उपलब्ध थे, या फिर कोई त्रुटि नहीं। अब यहाँ पर जो ये अलेवन क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको मतलब देख के ही पता लग जाएगा कि शब्द जो है टेढ़ा मेढ़ा है, मिस्टेक है, गड़बड़ है। इक्कीसवीं सदी के शुरुआती वर्ष तक ग्रामीण भारत को शहरों की तुलना में क्या, तो यहाँ पर ये जो है प्रॉपर इसका अर्थ नहीं निकल रहा है। काफी पिछड़ा माना जाता था, जहाँ सीमित अवसर एवं संसाधन उपलब्ध थे, ठीक है, कोई त्रुटि नहीं। तो यहाँ पर ए जो है इसमें जो है भाषा को ये उल्टा सीधा करके डाल रखा है, जम्बल्ड कर रखा है। इक्कीसवीं सदी के शुरुआती वर्ष तक ग्रामीण भारत को शहरों की तुलना में क्या, तो प्रॉपर ने जो है त्रुटियाँ है इसमें काफी ज्यादा, तो इस क्या हो जाएगा, ए यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इसमें क्या कह रहा है? इस बात में कोई इनकार नहीं करता कि भारत अपनी भौगोलिक एकता के चलते प्राकृतिक संसाधनों की दृष्टि से हमेशा से ही धनी देश रहा है या फिर कोई त्रुटि नहीं। ए बी सी डी क्या होगा? लिखा है ना, भौगोलिक एकता के चलते प्राकृतिक संस्था संसाधनों की दृष्टि से, तो ये जो है इसमें प्रॉपर जो है सेंटेंस जो है नहीं बन रहा है, तो इसका क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, भौगोलिक एकता के चलते प्राकृतिक संसाधनों की दृष्टि से। हम्म। अगला क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, निम्न में से कौन सा व्यंजन पार्श्विक है? ठीक है, तो पार्श्विक जो है यहाँ पर आपको व्यंजन बताना है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो इसका पार्श्विक व्यंजन जो है वो कौन सा होगा? ल। ल यहाँ पर क्या है? पार्श्विक व्यंजन है। अगला स्वर और व्यंजन आपको पता ही होंगे ना, तो उसमें से पार्श्विक इनमें से कौन सा है? ल। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, ऋषि का स्त्रीलिंग है। ए ऑप्शन है ऋषिणी, बी ऑप्शन है ऋषि पत्नी, सी ऑप्शन है ऋषि का, डी ऑप्शन है ऋषि। ए बी सी डी, क्या है ऑप्शन? ऋषि का स्त्रीलिंग क्या होगा बताइए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, तो इसका सही आंसर है ऋषिका। ठीक है, मेरे एक स्टूडेंट भी है जिसका नाम ऋषिका था, तो उससे याद है मेरे को ये ऋषिका रहेगा। ठीक है, चलिए, मैंने राजू को पीटा था, क्या कह रहा है यहाँ पर? मैंने राजू को पीटा था, इस वाक्य की पहचान करें। तो कैसा वाक्य है ये? पूर्ण भूत है, सामान्य भूत है, आसन भूत है या अपूर्ण भूत है? भूत मतलब वो डराने वाला भूत नहीं, पास्ट की बात कर रहे हैं यहाँ पर। ठीक है, तो 15 का जो है क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? ए, बिल्कुल सही। ये क्या है? पूर्ण भूत है, कंप्लीट हो गया है सेंटेंस यहाँ पर। ओके, नेक्स्ट सेक्शन हम लेते हैं इंग्लिश का। इंग्लिश में हमसे जो है पहला जो क्वेश्चन रहता है इसमें ये पूछ रहा है, directions from question 16 to 19, choosing the most appropriate options to complete the paragraph by filling in the blanks. अब यहाँ पर ये जो 16 जो यहाँ पर पॉइंट दे रखा है ना, 16 ये वाला, इसकी जगह पर क्या आएगा, उसके बाद में 17 नंबर पर क्या आएगा, 18 नंबर पर क्या आएगा, 19 नंबर पर क्या आएगा। तो 16, 17, 18, 19 चार क्वेश्चन में आपको बताना इनकी जगह पर क्या यूज हो सकता है। The family dash snakes, the family dash snakes, तो स्नेक्स की क्या होगी फैमिली, तो स्नेक्स की फैमिली क्या हो जाएगी इंग्लिश में, family of snakes, by snake, in snake, from snake, तो फैमिली ऑफ स्नेक जो है प्रॉपर वर्ड है। ठीक है, इस तरह से आपको बताना है कि कौन सा यहाँ पर प्रॉपर वर्ड रहेगा।
The family of snakes called vipers include some of the most poisonous snakes in the world. Vipers have the thick bodies, मतलब मोटी मोटी बॉडीज होती है, शॉर्ट टेल्स यानी छोटी पूंछ होती है, ट्रायंगुलर हेड होते हैं। The fangs in, the fangs in, अब इट्स आएगा, देम आएगा, देयर आएगा या देयर आएगा, देयर आएगा या फिर देयर आएगा। 17 क्या होगा correct answer? The fangs in, अब देखो यहाँ पर बहु-, बहुवचन है, ठीक है, फैंग्स इन इट्स या फिर fangs in them, fangs in their, fangs in their, वहां पे 17 का क्या हो जाएगा? Fangs in their upper jaws inject poison, inject poison, poison किसी के अंदर डालते हैं, ऊपर डालते हैं, नीचे डालते हैं, साइड में डालते हैं, तो पॉइजन तो अंदर डालते हैं, तो इसका तो इनटू हो जाएगा। और उसके बाद में into victim's body almost like a hypodermic needle, dash the snake's bite, यानी कि when, who, where, which, तो when the snakes bite होगा ना, 19 क्या हो जाएगा? When the snake bite, ठीक है, स्नेक्स है इसलिए बाइट आ गया, मतलब यहाँ पर प्लूरल होगा तो ये सिंगल हो जाएगा, ये सिंगुलर होगा तो ये प्लूरल हो जाएगा, स्नेक बाइट्स हो जाएगा तो स्नेक होगा तो सिर्फ यहाँ पर बाइट्स हो जाता, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन नंबर 19 हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20 है वन वर्ड सब्सटीट्यूशन। क्या करना है? वन वर्ड सब्सटीट्यूशन, एक बहुत बड़े सेंटेंस के लिए एक प्रॉपर सिंगल वर्ड होता है, वो आपको बताना होता है। A person who speaks two languages, ऐसा पर्सन जो दो लैंग्वेज को क्या करता हो, पढ़ता हो, जो दो लैंग्वेज जानता हो, जैसे कि मैं हूँ, मैं अपनी मातृभाषा भी जानता हूँ, मैं हिंदी भी जानता हूँ, मैं इंग्लिश भी जानता हूँ, ऐसे तो मैं ट्राईलिंगुअल हो गया <laughs> ठीक है, लेकिन वो जो दो भाषा जानता है उसको क्या बोलते हैं? बाईलिंगुअल। और हर इंडियन मेरे हिसाब से कम से कम बाईलिंगुअल तो है ही है, आराम से है, ठीक है। सो स्पोक्स, स्पोक्स पर्सन, रेटोरिकन, रेटोरिकियन, ऑपरेटर और बाईलिंगुअल। तो बाईलिंगुअल जो है हमारा करेक्ट आंसर है, तो इसका करेक्ट आंसर डी इसका जो है सही हो जाएगा। अगला द वर्ड, अगला क्वेश्चन क्या है? The word which is opposite in meaning to efficient is, efficient मतलब जो है कारगर साबित हो, तो उसका ऑपोजिट क्या हो सकता है? ए है अनप्रोडक्टिव, जो प्रोडक्टिव ना हो, यूजफुल, ऑपरेटिव, फ्रूटफुल। तो ये तो सारे पॉजिटिव वर्ड है। नेगेटिव वर्ड क्या है? अनप्रोडक्टिव है, ठीक है। तो 21 का हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए, क्योंकि इसने ऑपोजिट इन मीनिंग बोला है। आ रहा है समझ में? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22 है, इसमें आपको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करना है।
किसमें करना है? Read the sentence given below and choose the option which is correctly changes it into passive voice. अब जैसे कि देखो यहाँ पर यह है कि I have finish my homework, तो इसका पैसिव वॉइस क्या होगा? ऑप्शन देखो, my homework will be finished by me, my homework has to be finished by me, I must finish my homework, और डी ऑप्शन है my homework is being finished by me. A B C D, क्या होगा करेक्ट आंसर 22 का? I have to, have to का क्या हो जाएगा? हैज टू बी। ठीक है, पहले माई होमवर्क जो है आपका लास्ट में है, स्टार्टिंग में तो जो सब्जेक्ट है वो ऑब्जेक्ट बन जाता है, ऑब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट बन जाता है। ठीक है, ये सब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट बन जाएगा सब्जेक्ट, सब्जेक्ट बन जाएगा ऑब्जेक्ट। तो होमवर्क, माई होमवर्क आ जाएगा पहले, और हैव टू बी कहाँ आ जाएगा? बाय मी, वो पीछे आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? B, my homework has to be finished by me. अगला क्वेश्चन नंबर 23 है। क्वेश्चन नंबर 23 क्या है? Choose the correct similar word in meaning to the underlined words. She was a bent on participating in the competition. Underline किया नहीं है इसके अंदर। ठीक है, यहाँ पर मेरे हिसाब से बेंट के नीचे अंडरलाइनिंग है। She was bent on participating in the competition. अब यहाँ पर इसका सिमिलर वर्ड आपको बताना है, तो बेंट का सिमिलर वर्ड कौन सा है? इसमें ऑप्शन है आपके पास, ए है नर्वस, एक मिनट, ए ऑप्शन क्या है आपके पास? नर्वस, बी ऑप्शन है डेटर्मिनेंट, डिटरमाइंड, सी ऑप्शन है स्कैर्ड, डी है disinterested. A B C D, क्या लग रहा है बेटा इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर है डिटरमाइंड। वो मतलब निश्चित कर चुका है या कर चुकी है, यहाँ सी लिखा है ना, तो कर चुकी है कि उसको पार्टिसिपेट करना ही करना है, मैं नहीं डरूँगी, मैं पार्टिसिपेट पक्का करूँगी ही करूँगी, ऐसा ये कह रही है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24 से लेके 26। इसमें क्या कह रहा है कि Read the following passage carefully and answer. Passage को पढ़ना है और पैसेज के अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, आंसर देना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी तक जो है इंग्लिश के भी क्वेश्चन रहते हैं, सिक्सटीन से स्टार्ट होते हैं। The fear of wild animals kept them awake all night. जंगली जानवरों के डर से ही वो रात भर क्या रहे, जागते रहे। Even after so many hours had passed since they got lost in the forest. और कई घंटों से वो जो है जंगल में खोए हुए हैं। No one had came looking for them, कोई जो है उनको देखने नहीं आया। With only a bottle of water and few candies left, कुछ थोड़ा बहुत बोतल में पानी था और खाने के लिए कुछ जो है कैंडीज यानी कि टॉफीज वगैरह जो है बाकी थी। There was no solution for their hunger either, और खाने के लिए भी कोई उनके पास सॉल्यूशन नहीं था। तो यहाँ पर क्वेश्चन है पहला, what were they afraid of, वो किस चीज से डर रहे थे? तो फियर ऑफ वाइल्ड एनिमल साफ साफ लिखा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये कौन सा वाला हो जाएगा करेक्ट आंसर? ये बी वाला हमारा जो है करेक्ट आंसर। एक तो वाइल्ड एनिमल्स है, इंसेक्ट से डर रहे थे, डार्कनेस से डर रहे थे या भूतों से डर रहे थे। बिल्कुल सही आंसर क्या है, बी। <coughs> वाइल्ड एनिमल से वो डर रहे थे। Where did they get lost, वो कहाँ खो गए थे? बी ऑप्शन है कि वो कहाँ खो गए थे, तो वो जंगल में खो गए थे। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, forest. What food did they have with them, क्या फूड फूड था, खाना था उनके पास? फ्रूट्स थी, चॉकलेट्स चॉकलेट्स थी, कैंडीज थी या चिप्स थी? तो कैंडीज जो है थोड़ी सी बची थी, तो कैंडीज है इसका आंसर, ठीक है। ये तो बहुत ही सिंपल पैसेज था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। इसमें हमसे क्या कह रहा है कि डायरेक्शन दे रखा है, select the alternative which best express the following sentence in indirect speech. मतलब डायरेक्ट स्पीच को आपको किसमें कन्वर्ट करना है, इनडायरेक्ट स्पीच में कन्वर्ट करना है, ठीक है। Rajni's brother said to her, Rajni के भाई ने उसे कहा, क्या कहा उसने? कहा I will not do this work. भाई तो यही कहेगा <laughs> मेरे से नहीं होता काम, आजकल के भाई नालायक हो गए हैं। खैर, पर बहन जो है अपने भाई का ख्याल जरूर रखती है। भाई बाहर से तो बोल देता है नहीं होगा नहीं होगा, लेकिन वो कर देता है। Rajni's brother told her that he would not. कौन सा क्वेश्चन नंबर है, twenty seven. Hmm that he would not do that work. B option है रजनीश ब्रदर, बी ऑप्शन क्या है, Rajnish brother told her that I will not do this work. I फिर थोड़े ना आएगा यहाँ पर, आई बैठेगा नहीं मामला। Rajnish brother say that, say to her that he will not do that work. Rajnish brother refuses to do work. तो ये तो बिल्कुल जो है नीचे वाला ऑप्शन सही नहीं है जी। ला-, पहला ऑप्शन था ना अपने, ये ऑप्शन सही था कि रजनीश ब्रदर टोल्ड, तो क्या आ जाएगा, देखो यहाँ पर जो सेड आता है ना, तो सेड की जगह पर यहाँ पर टोल्ड आता है, सेज की जगह पर यहाँ पर क्या आता है, टोल्ड आता है। Brother told her that he would not do that work. तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ए, 27। नेक्स्ट है 28, क्वेश्चन नंबर 28 में क्या कह रहा है हमसे कि answer these questions by choosing the most appropriate option to fill in the blanks. आपको फिल इन द ब्लैंक्स यहाँ पर भरने हैं। The dash bus stop from my home is 3 kilometre away. ठीक है, अब जो डैश बस स्टॉप है, अब कैसे बस स्टॉप की बात करेगा, जो सबसे पास वाला होगा, नियर, नियरर, नियरेस्ट, सबसे पास वाले के बस स्टॉप से जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, nearest bus stop from my home is 3 kilometre away. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, आइदर राजा और Rahim dash responsible for this reason. तो यहाँ पर आपको दो नाम भले ही दिख रहे हो बेटा, यहाँ पर नो, दो नाम दिख रहे हैं, राजा और Rahim, dash responsible for this loss. तो यहाँ पर आर नहीं आएगा, वर नहीं आएगा, हैव नहीं आएगा, सिंगुलर ही आएगा और क्या आएगा, इज आएगा, क्योंकि दोनों में से कोई एक है ना, इसलिए दोनों ही अगर रेस्पॉन्सिबल होते तो प्लूरल में आता आर, लेकिन एक ही रेस्पॉन्सिबल है तो इसलिए इज। अगला, can you please lend me dash sugar. अब शुगर जो है आपकी कैसी है, अनकाउंटेबल है, ऐसे गिन नहीं सकते, एक शुगर, दो शुगर, तीन शुगर, ये तो किलो में ही एक साथ नापी जाती है। तो शुगर को जो है ये अनकाउंटेबल नाउन है। तो यहाँ पर 30 का आंसर क्या हो जाएगा, सम आएगा। क्या आएगा बेटा यहाँ पर, सम। तो ये क्या हो जाएगा, बी इसका correct answer. Okay, thank you.
Welcome dear students, all rounder BSS के इस बेहतरीन से प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। स्टूडेंट्स, आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं मॉडल पेपर 1 और मैं आपको मैथ का सेक्शन आज कंप्लीट कराऊंगा। तो प्यारे बच्चों, अपने मैथ के क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा मैथ का पहला क्वेश्चन ये रहा।
31 से स्टार्ट होते हैं प्यारे बच्चों और 65 तक क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में आते हैं। तो हम 31 से स्टार्ट करेंगे और 65 तक लेकर जाएंगे, ठीक है प्यारे बच्चों। और देखते हैं तो प्यारे बच्चों पहला क्वेश्चन कह रहा है a shopkeeper purchase 300 pen, purchase 300 pen, shopkeeper purchase 300 pen and sold one out of 4 pen at no loss or profit. He sold the remaining pen at a profit of 20%. What is his overall profit or loss percent on the whole transaction? एक दुकानदार ने 300 पेन खरीदे और चार में से एक पेन बिना किसी हानि और लाभ के बेच दिया, ठीक है। उसने शेष पेन को 20% के लाभ पर बेच दिया। पूरे लेन देन में उसका कुल लाभ या कुल हानि ज्ञात कीजिए। तो प्यारे बच्चों ये कह रहा है कि चार में से एक पेन उसने बिना किसी हानि या लाभ के बेच दिया, यानी कि चार में से तीन पेन को उसने प्रॉफिट पर बेचा है, 20% प्रॉफिट को, और एक पेन को बिना किसी प्रॉफिट और लॉस के बेचा है। तो प्यारे बच्चों प्रॉफिट वाला तीन हो गया और बिना प्रॉफिट वाला एक, तो दोनों का रेशियो कितना हो गया, थ्री रेशियो वन, यानी कि three ratio one, three ratio one. तीन पेन उसने प्रॉफिट के साथ बेचे हैं, एक पेन उसने बिना प्रॉफिट और बिना लॉस के बेचा है। तो प्यारे बच्चों टोटल पेन कितने हैं, 300 पेन है। टोटल पेन कितने हैं, 300 पेन। तो हम देख लेते हैं कितने प्रॉफिट में बेचे और कितने बिना प्रॉफिट के बेचे। तो दोनों को जोड़ लो, यानी कि चार की वैल्यू कितने के बराबर है प्यारे बच्चों, 300 के बराबर है। तो एक की वैल्यू कितनी होगी, 300 बटे चार, दो दूनी चार, कितना आएगा 150, और फिर कितना आएगा 75। एक की वैल्यू कितनी आएगी 75। तो ये उसने बिना प्रॉफिट के पेन कितने बेचे, 75 पेन बिना प्रॉफिट के बेचे। और तीन से मल्टीप्लाई करो 75 की, अगर तीन से मल्टीप्लाई करो पांच तिया पंद्रह से लगा एक, सात तिया इक्कीस और एक बाईस, यानी कि 225 पेन, यानी कि 225 पेन उसने 20% प्रॉफिट पर बेचे। प्यारे बच्चों हम मान लेते हैं कि हर पेन की कीमत एक रुपए है, हर पेन की कीमत कितने रुपए, एक रुपए है। तो 300 पेन की कीमत कितनी हो गई, 300 रुपए। कितनी हो गई, हम मान लेते हैं कि प्रॉफिट वाला प्यारे बच्चों, प्रॉफिट वाला उसने कितने बेचे, प्रॉफिट वाला उसने बेचे हैं 225 पेन बेचे हैं, और हर पेन की कीमत कितनी है, दो सौ रुपए। कितनी है? दो सौ पच्चीस रुपए। क्या है प्यारे बच्चों? कॉस्ट प्राइस है, क्रय मूल्य है हर पेन का। हर पेन का क्रय मूल्य कितना है? दो सौ पच्चीस रुपए है, जिसको उसने प्रॉफिट के साथ बेचा है प्यारे बच्चों। उसने एक पेन एक रुपए में खरीदा, हम मान लेते हैं, तो 300 पेन कितने रुपए में खरीदे? 300 रुपए में। यानी कि टोटल कॉस्ट प्राइस कितना है प्यारे बच्चों? टोटल कॉस्ट प्राइस है हमारा 300 रुपए। टोटल कॉस्ट प्राइस कितना है प्यारे बच्चों? टोटल जो कॉस्ट प्राइस है, टोटल कॉस्ट प्राइस है, क्रय मूल्य है आपका 300 रुपए। अब इसने जो 225 पेन बेचे हैं, हर पेन एक रुपए का है, तो 225 जो पेन बेचे हैं वो 20% प्रॉफिट पर बेचे हैं। तो सेलिंग प्राइस निकाल लेते हैं 225 का। तो 225 का सेलिंग प्राइस होगा 225, यानी कि CP into hundred plus profit percent. Profit percent कितना है? 20% प्रॉफिट है, तो ये 100 में से 20 जोड़ोगे तो आपका कितना आएगा? 120 रुपए आएगा बटे 100। तो देख लेते हैं, 0 से 0 कटा, पांच दूनी दस, पांच चौका बीस, पचम पच्चीस, दो से काटो दो छंग बारह, तो छह पंजे तीस, हासिल लगा तीन, छह चौक चौबीस और तीन सत्ताईस, यानी कि ये 225 पेन उसने 270 रुपए में बेचे। अब 75 पेन 75 रुपए में ही बेच रहा है, क्योंकि नो प्रॉफिट नो लॉस, यानी कि बाकी जो 75 पेन है वो उसने 75 रुपए में बेचे, तो टोटल एसपी कितना होगा? तो हम निकालेंगे टोटल एसपी। हम क्या निकालेंगे प्यारे बच्चों? टोटल एसपी। 225 पेन उसने 270 रुपए में बेचे, प्लस जो 75 पेन बचे उसको किसी भी प्रॉफिट या किसी भी लॉस में नहीं बेचा, यानी 75 रुपए का खरीदा और 75 रुपए में बेच दिया, तो कितना हो गया? 75। तो हम टोटल एसपी निकालेंगे, पांच सात सात चौदह, हासिल लगा एक, और ये हो गया 345। यानी कोई वस्तु उसने 300 रुपए में खरीदी और 345 रुपए में प्यारे बच्चों बेच दी, 345 रुपए में बेच दी, कितना प्रॉफिट हुआ? तो हम निकालेंगे प्रॉफिट परसेंट। प्रॉफिट कितना हुआ प्यारे बच्चों? 45 रुपए का प्रॉफिट हुआ, कितने पर? 300 रुपए पर, तो 100 पे कितना? तो हम देख लेते हैं, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हुआ, तीन एकम तीन, तीन पंजे पंद्रह, यानी कि प्रॉफिट परसेंट कितना हुआ प्यारे बच्चों? पंद्रह प्रतिशत। पंद्रह प्रतिशत का प्यारे बच्चों उसको ओवरऑल क्या हुआ प्यारे बच्चों? प्रॉफिट हुआ। फिर से समझ लेते हैं, हर चार में से एक पेन उसने कितने में खरीदा? नो प्रॉफिट नो लॉस में बेच दिया। तो हमने देखा कि थ्री रेशो वन आ रहा है, तीन पेन उसने प्रॉफिट के साथ बेचे और एक पेन बिना प्रॉफिट और बिना लॉस के उसने बेच दिया। ठीक है, तो हमने देखा कि चार पेन की कीमत तीन सौ रुपए है, तो एक पेन की पिछहत्तर हुए, तो पिछहत्तर रुपए उसने, पिछहत्तर पेन उसने बिना प्रॉफिट बिना लॉस के बेचे और 225 पेन उसने प्रॉफिट के साथ बेचे। कितने प्रॉफिट के साथ? 20%। अब हमने माना हर पेन की कीमत कितने, एक रुपए है, तो टोटल उसने तीन सौ रुपए में खरीदा।
अब 225 पेन उसने 20% प्रॉफिट के साथ बेचे, तो उसने कुल कितने बेचे, 270 रुपए के 225 पेन बेचे, और बाकी के 75 पेन उसने 75 रुपए के ही बेचे, यानी कि कुल उसने 345 रुपए के पेन बेचे अपने 300 पेन। तो 300 रुपए में खरीदे, 345 रुपए में बेच दिए, कितने का प्रॉफिट हुआ? आप कहेंगे 45 रुपए का प्रॉफिट किस पे, 300 रुपए पे हुआ, तो 100 पे कितना हुआ, 15% का प्रॉफिट हुआ। तो प्यारे बच्चों हमारा आंसर कितना आएगा, हमारा आंसर आएगा आपका 15% का लाभ। कितना आएगा प्यारे बच्चों, 15% का लाभ, यानी कि ए ऑप्शन प्यारे बच्चों हमारा बिल्कुल सही है। और प्यारे बच्चों अगले क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, 32 क्वेश्चंस। प्यारे बच्चों ये कह रहा है if the compound interest for second year, second year पे on a certain sum at 10% per annum is 132, the principal is. यदि किसी निश्चित राशि पर 10% प्रति वर्ष की दर से दूसरे वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज 132 है तो मूलधन क्या है? हमसे पहले साल के लिए नहीं किया, दूसरे साल कितना कंपाउंड इंटरेस्ट लगा है, 132 रुपए लगा है, तो हमसे पूछ रहा है कि प्रिंसिपल या मूलधन क्या है। तो प्यारे बच्चों इस केस में हम लोग क्या करते हैं, आप लोग क्या करिए, रेट कितने प्रतिशत है आप देख लीजिए, रेट है 10%। सबसे पहले आप इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लीजिए, तो फ्रैक्शन कितना होगा, टेन अपॉन हंड्रेड, तो कितना हुआ वन अपॉन टेन, ये हो गया फ्रैक्शन। अब आप सोचिए कितने साल के लिए है, 2 साल के लिए, पूरा कैलकुलेशन 2 साल के लिए कर रहे हैं, तो नीचे वाले का जो, इस नीचे वाला जो है यानी 10, उसका क्या करिए, स्क्वायर करिए। अगर 3 साल के लिए करते तो हम क्यूब कर लेते, तो 10 का स्क्वायर कितना हुआ 100, तो हम प्रिंसिपल क्या मान लेते हैं प्यारे बच्चों, 100 मान लेते हैं। ध्यान रखिए सबसे पहले रेट को फ्रैक्शन में कन्वर्ट कीजिए, फिर डिनोमिनेटर में जो संख्या है उसको टाइम से मल्टीप्लाई करिए, टाइम का उसका स्क्वायर ले लीजिए। अगर 2 साल के लिए तो स्क्वायर ले लीजिए, और अगर 3 साल के लिए तो क्यूब ले लीजिए, उतना आप प्रिंसिपल मान सकते हैं, उतना आप प्रिंसिपल मान लीजिए। तो यहाँ 2 वर्ष के लिए है तो 10 का स्क्वायर कितना हुआ 100, तो 100 पे प्रिंसिपल मान लिया हमने। अभी प्रिंसिपल कितना मान लिया, 100 रुपए, तो 100 रुपए हमने प्रिंसिपल ये माना है प्यारे बच्चों, ये है नहीं। अब 10% की दर से, ये पहला साल हो गया और ये सेकंड ईयर हो गया, 10% की दर से पहले साल जो ब्याज लगेगा वो लगेगा प्यारे बच्चों 10 रुपए, ठीक है। पहले साल चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज समान होता है, यानी कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है, सेम होता है। अब दूसरे साल क्या होगा, दूसरे साल प्रिंसिपल पे तो लगेगा ही लगेगा, यानी 100 पे तो 10 रुपए लगेगा, इससे पहले के ब्याज पर भी 10% लगेगा, जो कितना होगा, 1 रुपए होगा। तो पहले साल जो ब्याज है प्यारे बच्चों वो तो 10 रुपए है, और दूसरे साल ब्याज प्यारे बच्चों कितना है रुपए है, 11 रुपए है। दूसरे साल ब्याज कितना है प्यारे बच्चों, 11 रुपए है।
अब ग्यारह दूसरे साल ग्यारह रुपए ब्याज है तो मूलधन कितना है? आप कहेंगे मूलधन सौ रुपए है। आप कहेंगे अगर सेकंड ईयर ग्यारह रुपए ब्याज है तो मूलधन कितना है प्यारे बच्चों? मूलधन सौ रुपए है। और अगर एक रुपए ब्याज हो तो मूलधन कितना होगा? सौ बटे ग्यारह। प्रिंसिपल कितना होगा? सौ रुपए ग्यारह, सौ अपॉन ग्यारह। अब क्वेश्चन में कह रखा है कि दूसरे वर्ष के लिए जो ब्याज है वो एक सौ बत्तीस रुपए है, तो अगर एक सौ बत्तीस रुपए ब्याज होगा तो मूलधन कितना होगा? सौ अपॉन इलेवन इंटू वन थर्टी टू। ग्यारह से काट लीजिए, ग्यारह एकम ग्यारह, कितना होगा? ग्यारह एकम ग्यारह होगा प्यारे बच्चों। अब कितना होगा? कितना बचे? दो, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह दूनी बाईस यानी कि बारह सौ रुपए मूलधन होगा। कितना रुपए मूलधन होगा? बारह सौ रुपए मूलधन होगा। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा? डी ऑप्शन हमारे प्यारे बच्चों बिल्कुल सही होगा। आप मूलधन मान सकते हैं। कैसे मानेंगे? मैंने आपको बताया। सबसे पहले रेट को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। टेन परसेंट कितना होगा? वन अपॉइंट टेन। अब जो नीचे जो क्वांटिटी है उसको क्या करें, स्क्वायर करना है या क्यूब करना है, ये वर्ष से पता चलेगा। अगर दो वर्ष के लिए तो उसका स्क्वायर कर दो, तीन वर्ष के लिए तो उसका क्यूब कर दो। तो यहाँ पर दो वर्ष के लिए तो हमने स्क्वायर कर दिया, टेन का स्क्वायर हंड्रेड, तो हमने प्रिंसिपल कितना मान लिया? सौ रुपए। सौ रुपए अगर प्रिंसिपल माना तो दूसरे साल के लिए ब्याज कितना मिल रहा है? ग्यारह रुपए। तो एक के लिए निकाला, फिर दूसरे साल के लिए ब्याज हमारे पास कितना दे रखा है? एक सौ बत्तीस रुपए। तो एक सौ बत्तीस पे कितना प्रिंसिपल होगा प्यारे बच्चों? बारह सौ रुपए हमारा प्रिंसिपल होगा। ठीक है, हमारा कौन सा ऑप्शन सही है? डी ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। अगला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पे ये रहा। ये कह रहा है प्यारे बच्चों, A and B can do a job in sixteen and twelve days respectively. A कितने दिन में कर सकता है? सोलह दिन में। <coughs> अच्छा, ए सॉरी, ए कितने दिन में कर सकता है? सोलह दिन में। और बी कितने दिन में कर सकता है प्यारे बच्चों? बारह दिन में कर सकता है। बी कितने दिन में कर सकता है प्यारे बच्चों? बारह दिन में कर सकता है। ठीक है, ए सोलह दिन में, बी बारह दिन में। Four day before finishing the job A join B. B has started the work alone. Find how many days B has work alone. A और बी किसी काम को सोलह बारह दिनों में कर सकते हैं। काम खत्म करने से चार दिन पहले ए बी में शामिल हो जाता है। बी ने अकेले काम शुरू किया, याद कीजिए बी ने अकेले कितने दिन काम किया। प्यारे बच्चों, पहले ए और बी अलग अलग दिनों में काम करते हैं। क्या होता है, बी कुछ दिनों के लिए काम करता है और काम खत्म होने से चार दिन पहले ए और बी साथ में काम करते हैं, यानी कि ए और बी ने चार दिन साथ में काम किया। ठीक है, आपसे पूछ रहा है कि बी ने अकेले कितने दिन काम किया, तो हम मान लेते हैं बी ने अकेले एक्स दिन काम किया। बी ने अकेले कितने दिन काम किया? एक्स दिन काम किया। तो बी का ए वन डे वर्क कितना होगा प्यारे बच्चों? बीस one day work, one day work कितना होगा प्यारे बच्चों? ये होगा एक बटे ट्वेल्व, एक बटे ट्वेल्व। हम मान लेते हैं कि उसने एक्स दिन अकेले काम किया, तो एक्स दिन का वर्क बीस एक्स डे वर्क कितना होगा प्यारे बच्चों, एक्स अपॉन ट्वेल्व। अब आखिरी के चार दिन, काम खत्म होने से चार दिन पहले, यानी आखिरी के चार दिन ए और बी दोनों साथ में काम करते हैं, तो ए प्लस बी का एक दिन का काम हम निकाल लेते हैं। तो हम ले लेते हैं कि ए प्लस बी ने A plus B one day work, one day work कितना होगा प्यारे बच्चों, one upon sixteen plus one upon twelve. तो आप कर लिए अड़तालीस एलसीएम ले आएगा, तो अड़तालीस प्लस बारह चौक अड़तालीस, यानी कि सात बटे फोर्टी एट। अब इन्होंने सात काम कितने दिन किया है, चार दिन सात काम किया है, तो फोर डे वर्क कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों, तो A plus B four day work, four day work कितना होगा प्यारे बच्चों, ये होगा four into seven upon forty eight, चार एकम चार, चार एकम चार, चार दूनी आठ, यानी कि सात बटे बारह। तो हमने देखा कि बी एक्स बटे बारह काम कर रहा है, ए प्लस बी दोनों मिलकर लास्ट के चार दिनों में सात बटे बारह काम कर रहे हैं। तो कुल वर्क हमने क्या मान लेते हैं, कुल वर्क हमेशा एक होता है, यानी टोटल वर्क हमेशा एक होता है। तो ए का काम लिखेंगे हम प्यारे बच्चों, ए बी का काम लिखेंगे सबसे पहले। बी कित, बी का वर्क कितना है प्यारे बच्चों, बी का वर्क है x upon twelve plus A plus B कितना काम कर रहे हैं, ए प्लस बी काम कर रहे हैं सात बटे बारह। और कुल वर्क को क्या मान लेते हैं हम, एक मान लेते हैं। टोटल काम को हम क्या मानते हैं हमेशा एक। तो x की वैल्यू निकालो सात बटे बारह, हाँ x बटे बारह is equal to one minus seven बटे बारह, तो कितना हुआ, बारह में से सात गया पाँच, पाँच बटे बारह, तो x बटे बारह इक्वल टू पाँच बटे बारह, बारह से बारह कैंसिल हुआ तो x की वैल्यू कितनी आई फाइव, यानी x ने अकेले कितने दिन काम किया प्यारे बच्चों, x ने अकेले पांच दिन काम किया। x ने अकेले कितने दिन काम किया प्यारे बच्चों, पांच दिन काम किया। तो कौन सा ऑप्शन सही है प्यारे बच्चों, देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन सही है हमारा, बी ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही है। कौन सा ऑप्शन सही है, बी ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही है। एक्स ने अकेले कितने दिन काम किया है, पांच दिन काम किया है। ठीक है प्यारे बच्चों, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा पाई चार्ट से रिलेटेड है और कर लेते हैं प्यारे बच्चों। थर्टी फोर्थ क्वेश्चन है, पाई चार्ट से रिलेटेड है। तो बहुत आसान क्वेश्चन होते हैं पाई चार्ट से, हम देख लेते हैं पाई चार्ट से रिलेटेड बहुत ही आसान क्वेश्चन होते हैं। ये कह रहा है the pie chart show a percent breakdown of thousand votes in students Election, how many votes did Sushant receive? Pie chart छात्र चुनाव में 1000 वोटों का प्रतिशत विभाजन दिखाता है, सुशांत को कितने वोट मिले? प्यारे बच्चों, पाई चार्ट में अगर डिग्री की बात करूं तो टोटल डिग्री होती है 360 डिग्री, और अगर परसेंटेज की बात करूं तो टोटल परसेंटेज होते हैं 100%। तो प्यारे बच्चों, इसको 20% मिले, इसको 45% मिले, तो जोड़ोगे 40 ये 65, तो सुशांत को कितने प्रतिशत मिलेंगे? 35%। 35% सुशांत को मिलेंगे। कुल वोट कितने हैं? 1000 वोट हैं, तो 100% की वैल्यू कितने के बराबर होगी? 1000 के बराबर। प्यारे बच्चों, हम लिखेंगे कि 100% की वैल्यू, 100% की वैल्यू कितने के बराबर है प्यारे बच्चों? 1000 के बराबर है। तो 1% की वैल्यू कितने के बराबर होगी प्यारे बच्चों? 10 के बराबर होगी। 1% की वैल्यू कितने के बराबर? 10 के बराबर होगी। तो 35% की वैल्यू किसके बराबर होगी? 350 के बराबर। 35% की वैल्यू कितनी होगी प्यारे बच्चों? 35% की वैल्यू हमारी होगी 350 के बराबर। तो सुशांत को कितने वोट मिले प्यारे बच्चों? सुशांत को वोट मिले 350, यानी कि बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। ठीक है प्यारे बच्चों, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। थर्टी फोर्थ हो गया हमारा, thirty five question. Thirty five question कह रहा है, on a test containing 150 question carrying 1 marks each, Mohan answered 80% of first 75 question correctly. What percentage of other 75 question does he need to answer correctly to score 60% in the examination? एक परीक्षा में जिसमें 150 प्रश्नों में से प्रत्येक प्रश्न एक अंक का है, प्रत्येक प्रश्न कितना है प्यारे बच्चों? एक अंक का है। मोहन ने पहले 75 प्रश्नों में से 80% का सही उत्तर दिया। परीक्षा में 60% अंक प्राप्त करने के लिए अन्य 75 प्रश्नों में से कितने प्रतिशत सही उत्तर देने की आवश्यकता है? तो प्यारे बच्चों, इसमें क्या है, 150 प्रश्न है, उसने सबसे पहले क्या किया, 80% का सही उत्तर दिया। तो कितने प्रश्नों का उसने सही उत्तर दिया, तो हम देख लेते हैं। 150 का 80%, 150 का 80% हम निकाल लेते हैं। 0 से 0 कैंसिल, 0 से 0 कैंसिल, आठ पंजे चालीस हासिल लगा चार, आठ और चार, आठ पंजे चालीस हासिल लगा चार, और आठ एक सौ डेढ़ सौ का में से पिछहत्तर प्रश्नों में से अस्सी प्रतिशत, पिछहत्तर प्रश्नों में से प्यारे बच्चों, पिछहत्तर प्रश्नों में से, यानी कि पिछहत्तर का अस्सी प्रतिशत, जीरो से जीरो कैंसिल, पांच दूनी दस, पांच एकम पांच, पचम पच्चीस, दो चौक आठ, पंद्रह चौका साठ, यानी कि पिछहत्तर में से साठ क्वेश्चन उसने सही उत्तर दिए, यानी उसको साठ मार्क्स मिल गए। पिछहत्तर में से उसने साठ क्वेश्चन सही दिए। अब उसे कितने प्रतिशत मार्क्स लाना है? उसने साठ प्रतिशत मार्क्स लाना है, यानी डेढ़ सौ का साठ प्रतिशत हम निकालेंगे तो डेढ़ सौ का साठ प्रतिशत कितना हुआ प्यारे बच्चों? जीरो से जीरो कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल, पांच छक्का तीस, हासिल लगा तीन, छह और तीन नब्बे, यानी कि उसे डेढ़ सौ में से नब्बे नंबर लेकर आना है तो उसके साठ प्रतिशत हो जाएंगे। अभी तक उसने साठ क्वेश्चन ठीक कर दिए पिछहत्तर में से। अब उसे कितने क्वेश्चन और ठीक करने होंगे? तीस क्वेश्चन और ठीक करने होंगे। किस में से? अगले पिछहत्तर क्वेश्चन में से। अगले पिछहत्तर क्वेश्चन में से उसे तीस क्वेश्चन सही करने होंगे। तो ये तीस क्वेश्चन पिछहत्तर का कितने प्रतिशत है ये हम निकाल लेते हैं। ये तीस क्वेश्चन प्यारे बच्चों, ये तीस क्वेश्चन पिछहत्तर का कितने प्रतिशत है ये हम निकाल लेते हैं। पच्चीस तिया पिछहत्तर, पच्चीस चौका सौ, तीन धाम तीस, यानी कि ये कितने प्रतिशत है? चालीस प्रतिशत। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा? डी ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन क्या है, क्या रहा है? डेढ़ सौ में से उसने डेढ़ सौ क्वेश्चन है, प्रत्येक क्वेश्चन एक अंक का है, दो पार्ट में डिवाइड कर लिए, पिछहत्तर और पिछहत्तर। पहले पिछहत्तर में से उसने अस्सी परसेंट सही कर दिए, यानी कि पिछहत्तर में से साठ क्वेश्चन उसने ठीक कर दिए। अब उसे ओवरऑल सिक्सटी परसेंट लाना है, तो डेढ़ सौ का सिक्सटी परसेंट हुआ आपका नब्बे, यानी ओवरऑल उसे नब्बे मार्क्स लेकर आने हैं। साठ मार्क्स अब तक आ चुके हैं, कितने मार्क्स और लेकर आना है? तीस मार्क्स और लेकर आना है, किसमें से? अगले पिछहत्तर में से। तो ये तीस पिछहत्तर का कितने प्रतिशत है, तो आप निकालेंगे ये तीस पिछहत्तर का चालीस प्रतिशत है। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा? हमारा डी ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही होगा। कौन सा ऑप्शन सही होगा? डी ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न देख लेते हैं, थर्टी सिक्स क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, इसके बताने हैं, गुणनखंड बताने हैं, फैक्टर बताने हैं। तो हमारे पास लिखा हुआ है A X plus B Y plus B X plus A Z plus A Y plus B Z. प्यारे बच्चों जहां जहां ए है उसको साथ लिख लो, जहां जहां बी है उसको साथ लिख लो। तो हम लिख लेते हैं A X plus A Y plus A Z plus B X plus B Y plus B Z. अब यहाँ से ए कॉमन ले लेते हैं तो कितना आ जाएगा प्यारे बच्चों, x plus y plus z. यहाँ से बी कॉमन ले लेते हैं प्यारे बच्चों तो कितना आ जाएगा, x plus y plus z. अब दोनों से x plus y plus z common ले लेते हैं प्यारे बच्चों तो कितना आ जाएगा, x plus y plus z, यहाँ कितना आ जाएगा, a plus b. ये हमारे इसके गुणनखंड आएंगे तो कौन सा आंसर सही है आपका, सी ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही है, x plus y plus z और ब्रैकेट में a plus b, यानी कि सी ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं हमारा thirty seventh question. Thirty seventh question हमसे कह रहा है प्यारे बच्चों, in a two digit number the tens digit is two more than the units digit, sum of the digit is one by seventh of the whole number, find the number. दो अंक की संख्या में इकाई दहाई का अंक इकाई के अंक से दो अधिक है, अंकों का योग पूरी संख्या का एक बटे सात गुना है, संख्या ज्ञात कीजिए। तो प्यारे बच्चों जब भी दो अंकों की संख्या अगर हम माने तो इकाई का हम x मान लेते हैं और दहाई का अंक क्या मान लेते हैं, y। तो अंक कितने होंगे, x और y। और अगर संख्या माने तो संख्या को हम क्या लिख सकते हैं, टेन वाई प्लस एक्स। कैसे लिखेंगे प्यारे बच्चों, टेन वाई प्लस एक्स। तो ये कह रहा है ten digit is two more than two more than unit digit. तो हम मान लेते हैं यूनिट डिजिट क्या मान लेते हैं, यूनिट डिजिट हम मान लेते हैं, इकाई का अंक मान लेते हैं प्यारे बच्चों एक्स है, इकाई का अंक क्या मान लेते हैं, एक्स है। तो टेंस डिजिट मान लेते हैं हम, टेंस डिजिट क्या मान लेंगे, वाई मान लेंगे। टेन डिजिट क्या मान लेंगे, वाई। तो ये कह रहा है जो दहाई का अंक है, जो टेंस डिजिट है, वो इकाई के अंक से कितना अधिक है प्यारे बच्चों, दो अधिक है। ये हमारी क्वेश्चन बनी, क्वेश्चन नंबर वन, कि जो टेंस डिजिट है वो यूनिट डिजिट की कितनी अधिक है, उसकी दो अधिक है। आगे कह रहा है अंकों का योग, यानी अंक क्या है, x plus Y, इनका योग, तो हम लिखेंगे इनका योग यानी x plus Y. क्या रहा है, पूरी संख्या का एक बटे सात गुना है। पूरी संख्या को हम कैसे लिखेंगे, टेन वाई प्लस एक्स। कैसे लिखेंगे प्यारे बच्चों, टेन वाई प्लस एक्स। इसका कितना है, एक बटे सात गुना है। और प्यारे बच्चों इसको सॉल्व करते हैं, देखते हैं कैसे सॉल्व होगा। देखो कर लेते हैं प्यारे बच्चों, तो x plus y is equal to ten y plus x upon seven. Cross multiply करते हैं तो कितना आएगा, seven x plus seven y is equal to ten y plus x. Y को उधर ले जाओ, x को उधर ले जाओ, कितना हो जाएगा, seven x minus x is equal to ten y minus seven y.
कितना होगा प्यारे बच्चों, ये हो जाएगा सिक्स एक्स, ये होगा थ्री वाई, तीन से काट लोगे तो ये हो जाएगा two x plus is equal to y, यानी कि y की वैल्यू कितनी आ गई टू एक्स के बराबर। तो यहाँ पर अब कर दो प्यारे बच्चों, तो y की value two x is equal to x plus two, x को इधर ले जाओ, two x minus x is equal to two, यानी कि x की वैल्यू कितनी आ गई टू। अगर x की वैल्यू टू है तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी प्यारे बच्चों, फोर आ जाएगी। X की वैल्यू टू है, y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर आ जाएगी। यानी कि जो हमारी यूनिट डिजिट है, जो हमारी प्यारे बच्चों यूनिट डिजिट है, जो हमारी यूनिट डिजिट है वो हो जाएगी टू, और जो टेंस डिजिट है वो हो जाएगी प्यारे बच्चों फोर। तो मुझे बताओ नंबर कितना होगा, नंबर होता है टेन वाई प्लस एक्स, यानी कि four into ten plus two, तो कितना हो जाएगी प्यारे बच्चों फोर्टी टू। यानी कौन सा ऑप्शन सही होगा, बी ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही होगा। आसान सा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, इस प्रकार के क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में आते हैं प्यारे बच्चों। आपको unit digit, ten digit number कैसे बनाया जाता है ये आपको पता होना चाहिए, और इस ऐसे कई प्रकार के क्वेश्चन मैं अपने वीडियो में आपको बता चुका हूँ। ठीक है प्यारे बच्चों, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। थर्टी एट क्वेश्चन, थर्टी एट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये कह रहा है प्यारे बच्चों, the side B A and D C of a quadrilateral A B C D are produced as shown in figure given below, then x plus y. प्यारे बच्चों ये दे रखा है x, ये दे रखा है y, ये दे रखा है b और ये दे रखा है a। तो मुझे ये बताओ इसमें ये एंगल अगर b है तो प्यारे बच्चों ये एंगल कितना होगा, आप कहेंगे लीनियर पेयर बनाते हैं तो ये एंगल होगा 180 माइनस बी। आप कहेंगे अगर ये एंगल ए है प्यारे बच्चों, ये एंगल अगर ये है तो ये एंगल क्या हुआ, लीनियर पेयर बनाएगा तो 180 माइनस ए। अब प्यारे बच्चों ये एक्स है, ये एक्स है और ये कितना है वाई है, तो इस क्वाड्रिलेटरल के इंटीरियर सभी एंगल का सम कितना होगा, आप कहेंगे 360। तो आप सबको जोड़ लेते हैं प्यारे बच्चों, सबको जोड़ते हैं तो कितना होगा y plus 180 minus A plus x plus 180 minus B is equal to 360 degree. प्यारे बच्चों 180, 180, 360 और 360 से 360 कैंसिल हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा y plus x minus a minus b is equal to zero. तो y plus x is equal to a plus b, यानी कि x plus y की वैल्यू किसके बराबर आएगी, a plus b के बराबर आएगी। तो कौन सा ऑप्शन सही है प्यारे बच्चों, ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। Y plus x की वैल्यू किसके बराबर आएगी प्यारे बच्चों, y plus x की वैल्यू कितनी आएगी, a plus b के बराबर आएगी। अगर आपको लीनियर पेयर के बारे में जानकारी है तो ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है, आप किसी भी क्वेश्चन को इस प्रकार कर सकते हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं।
थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन प्यारे बच्चों ये कह रहा है if the length of rectangle is increase by 50% and its breadth is decrease by 25% what is the change percent in area. यदि एक आयत की लंबाई में 50% की वृद्धि की जाती है और चौड़ाई में 25% की कमी की जाती है तो क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी, कमी होगी और कितनी होगी। अच्छा क्वेश्चन है, इस प्रकार का क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में आता है। आपको कैसे करना है आइए मैं आपको सिखाता हूँ। देखिए सबसे पहले आप क्या कर ले, लेंथ और ब्रेथ पहले को 100 मान ले, लेंथ और ब्रेथ और ये हो गया एरिया। लेंथ भी हमने 100 मान ली और ब्रेथ भी हमने 100 मान ली, तो एरिया कितना होगा 1 2 3 4, क्योंकि एरिया कितना होता है लेंथ इंटू ब्रेथ। अब लेंथ में 50% की वृद्धि हो गई, यानी कि 100 का 50% कितना हुआ, आप कहेंगे 50 हुआ। वृद्धि का मतलब प्लस, यानी कि 100 में 50 जोड़ोगे यानी कि 150 हो गई। अब ब्रेथ में कितनी हो गई, यानी चौड़ाई में कितने प्रतिशत की कमी हुई, 25% की। आप कहेंगे 100 का 25% कितना हुआ, आप कहेंगे 25। अब कमी हो रही है तो घटाएँगे, तो 100 में 25 घटाएँगे कितना आएगा प्यारे बच्चों 75। अगर एरिया निकालेंगे तो प्यारे बच्चों मल्टीप्लाई कर लेते हैं, 75 और 15 की मल्टीप्लाई कर लेते हैं, कितना आएगा पचम पच्चीस हासिल लगा दो, पाँच सत्ते पैंतीस और दो सैंतीस, आगे कितना आएगा 5 और ये होगा 7, तो कितना होगा 5, 7 और 5 12, हासिल लगा 1, 7 और 3 10 और 1 11, यानी 11,250, 11,250 इतना आ गया प्यारे बच्चों एरिया। अब मैं आपसे बात करूं बड़ा कितना, 10,000 से 11,250 बढ़ गया तो कितना इंक्रीज हुआ, आप कहेंगे 1250 इंक्रीज हुआ। कितना इंक्रीज हुआ प्यारे बच्चों, 1250, 1250 प्यारे बच्चों क्या हुआ, इंक्रीज हुआ। और किस पे इंक्रीज हुआ, इनिशियल वैल्यू लेते हैं हमेशा 10,000 पे। 1250 किस पे इंक्रीज हुआ, 10,000 पे, 10,000 पे प्यारे बच्चों इंक्रीज हुआ। तो 100 पे कितना, 100 के मल्टीप्लाई करते हैं, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, तो कितना होगा 12.5% की क्या हुई प्यारे बच्चों, वृद्धि हुई। 12.5% की क्या हुई प्यारे बच्चों, वृद्धि हुई। इस प्रकार के क्वेश्चन अगर आप इस प्रकार से करेंगे तो बड़ी ही आसानी से जवाब दे सकते हैं। आप लेंथ और ब्रेथ को 100 मान लें, फिर एरिया निकाल लें, फिर जितनी बढ़ोतरी हुई है जितनी कमी हुई है उसको निकाल लें, फिर एरिया निकाल लें, देखिए कितना बढ़ गया है, इतना बढ़ गया है इस पे तो 100 पे कितना। इस प्रकार ये क्वेश्चन बड़ी ही आसानी से आप सॉल्व कर सकते हैं और ऐसे क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में आते हैं प्यारे बच्चों, ये आपको ट्रिक जरूर पता होनी चाहिए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। अगला क्वेश्चन है 40 नंबर क्वेश्चन। अच्छा क्वेश्चन है 40 नंबर क्वेश्चन आइडेंटिटी से रिलेटेड है प्यारे बच्चों, तो आइडेंटिटी आपको सारी पता होनी चाहिए, ठीक है।
ये कह रहा है प्यारे बच्चों the product of two number is 21। यदि दो नंबर का प्रोडक्ट कितना है प्यारे बच्चों, यदि दो नंबर का प्रोडक्ट है आपका 21, तो हम लिख लेते हैं दो नंबर का प्रोडक्ट कितना है प्यारे बच्चों, 21 है। आगे कह रहा है और उनका अंतर 4 है, डिफरेंस कितना है, यानी कि ए माइनस बी की वैल्यू कितनी है, 4 है। आगे कह रहा है तो उनके घन के योग और उनके घन के अंतर का अनुपात, then the ratio of sum of their cubes to the difference of their cube, यानी रेशियो बताना है, किसका रेशियो बताना है, इनके घन के योग के, यानी A cube plus B cube upon A cube minus B cube, इसको आपको रेशियो बताना है। तो प्यारे बच्चों सबसे पहले फॉर्मूले पता होना चाहिए, क्या पता होना चाहिए, फॉर्मूले। सबसे पहले आप लिखेंगे A cube plus B cube कितना होता है, ये होता है प्यारे बच्चों A plus B, A square plus B square minus A B. ठीक है प्यारे बच्चों, अब ये होता है A cube minus B cube divide, ये रेशियो निकालना है, A minus B A square plus B square plus A B, ये प्यारे बच्चों फॉर्मूला होता है। ठीक है, अब हमें क्या क्या चीजें दे रखी है, ए माइनस बी दे रखा है, हाँ दे रखा है, ए बी दे रखा है, हाँ दे रखा है। दो चीजें हमें निकालनी है, एक तो ए प्लस बी निकालना है और एक A square plus B square निकालना है। प्यारे बच्चों क्या निकालना है, एक तो ए प्लस बी निकालना है और एक A square plus B square निकालना है। आइए देखते हैं कैसे निकालते हैं, ए माइनस बी और ए बी की मदद से किस प्रकार हम ए प्लस बी निकालते हैं, आइए देखते हैं। देखिए ऊपर ले जाता हूं मैं इसको। देखिए हम जानते हैं ए माइनस बी स्क्वायर का फॉर्मूला कितना होता है, अगर ए प्लस बी निकालना हो, ए प्लस बी स्क्वायर का फॉर्मूला, क्योंकि हमें ए प्लस बी स्क्वायर निकालना है तो ये लिखेंगे ए माइनस बी का whole square plus four A B. ठीक है प्यारे बच्चों, तो A plus B square, A minus B कितना दे रखा है प्यारे बच्चों, चार, और चार का स्क्वायर कितना हुआ सोलह, और फोर ए बी की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी वन, तो सोलह प्लस चार एकम चार, चार दूनी आठ, एट्टी फोर प्लस सिक्सटीन कितना हुआ प्यारे बच्चों, हंड्रेड हुआ, यानी कि ए प्लस बी स्क्वायर कितना है प्यारे बच्चों, हंड्रेड है, तो ए प्लस बी की वैल्यू कितनी आ गई, दस आ गई। प्यारे बच्चों एक वैल्यू हमारी आ गई बड़ी आसानी से, ए प्लस बी की वैल्यू कितनी आ गई प्यारे बच्चों, ए प्लस बी की वैल्यू दस आ गई। अब हम क्या लेते हैं, A square plus B square की value, A square plus B square की वैल्यू निकालते हैं। कैसे निकालेंगे, आप just A plus B square का होल स्क्वायर का फॉर्मूला खोल दीजिए। कैसे खोलेंगे आप प्यारे बच्चों देखते हैं, हम खोल देते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला कितना होता है, A square plus B square plus two A B.
ए प्लस बी का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा, is equal to A square plus B square plus two A B की वैल्यू कितनी है प्यारे बच्चों, ट्वेंटी वन होगी। तो twenty one into plus twenty one into two forty two, तो सौ में से फोर्टी टू घटाओ प्यारे बच्चों, सौ में से फोर्टी टू घटाओगे तो A square plus B square मिल जाएगा। तो सौ दस में से दो गया आठ बचेंगे, नौ में से चार गया पाँच बचेंगे, यानी कि फिफ्टी एट, यानी A square plus B square कितना आ जाएगा प्यारे बच्चों, फिफ्टी एट आ जाएगा। A square plus B square कितना आ जाएगा प्यारे बच्चों, फिफ्टी एट आएगा। अब हम अपने फॉर्मूले में रखते हैं और हमारा आंसर बड़ी ही आसानी से आ जाएगा। देख लेते हैं हमारा आंसर, हमने ए प्लस बी की वैल्यू निकाल ली, हमने ए प्लस बी की वैल्यू निकाल ली दस, हमने ए स्क्वायर प्लस बी की स्क्वायर की वैल्यू निकाल ली फिफ्टी एट। और प्यारे बच्चों रखते हैं ए प्लस बी की हम नीचे सॉल्व कर देते हैं और नीचे सॉल्व कर देते हैं या अगले पेज पे सॉल्व कर देते हैं। प्यारे बच्चों हमें निकालना है, हमें निकालना है A cube plus B cube upon A cube minus B cube. क्या फॉर्मूला होता है, A plus B A square plus B square minus A B upon A minus B A square plus B square plus A B. प्यारे बच्चों ए प्लस बी की वैल्यू हमारी दस आई, A square plus B square हमारा फिफ्टी एट आया और माइनस ए बी की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी वन। ए माइनस बी की वैल्यू चार दे रखी है, A square plus B square fifty eight आया प्लस ट्वेंटी वन। प्यारे बच्चों करते हैं, फिर आठ में से एक गया सात बचेंगे, पाँच में से दो गया तीन और दस की मल्टीप्लाई करोगे तो तीन सौ सत्तर। फिफ्टी एट प्लस ट्वेंटी वन देख लेते हैं, फिफ्टी एट ट्वेंटी वन कितना आएगा, आठ और एक नौ, पाँच दो सात, चार की मल्टीप्लाई करेंगे तो नौ चौक छत्तीस, हासिल लगा तीन, सात चौक अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, यानी कि तीन सौ सोलह। प्यारे बच्चों कितना आया, तीन सौ सत्तर अपॉन तीन सौ सोलह। अब क्या कर लेते हैं, दो से काट लेते हैं, दो एकम दो, दो अट्ठे सोलह, दो पंजे दस, इसको काट लेते हैं, दो एकम दो, ग्यारह, दो पंजे दस, दो अट्ठे सोलह। तो हमारा आंसर कितना आया, एक सौ पिचासी बटे एक सौ अट्ठावन। तो कौन सा ऑप्शन सही है, एक सौ पिचासी बटे एक सौ अट्ठावन। तो देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन सही है हमारा, एक सौ पिचासी बटे एक सौ अट्ठावन, सी ऑप्शन प्यारे बच्चों हमारा बिल्कुल सही है, एक सौ पिचासी बटे एक सौ अट्ठावन सी ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही है। आइडेंटिटीज थी प्यारे बच्चों, अगर आइडेंटिटीज और फॉर्मूले आपको पता है तो बड़ी ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। अगर आइडेंटिटीज आपको पता नहीं है तो क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको दिक्कत का सामना करना पड़ेगा, इसलिए सारे फॉर्मूले आपको पता होने चाहिए। ए प्लस बी का whole square, A minus B का whole square, A plus B का whole cube, A minus B का whole cube, A cube plus B cube, A cube minus B cube और ए प्लस बी का होल स्क्वायर किसके बराबर होता है, ए माइनस बी का whole square plus four A B और ए माइनस बी का होल स्क्वायर किसके बराबर होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस के फोर ए बी। बहुत सारे फॉर्मूले हैं प्यारे बच्चों, आपको याद होने चाहिए। और कौन सा formula, A square minus B square क्या होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी। ठीक है प्यारे बच्चों, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन फोर्टी वन क्वेश्चन करते हैं प्यारे बच्चों। ये कह रहे हैं अट्ठारह men can dig a ditch in 10 days. After they have worked for 4 days, how many more men shall be employed to complete the work in 4 days from them? 18 आदमी 10 दिनों में एक खाई खोद सकते हैं। जब वे 4 दिनों तक काम कर लेते हैं तो तब से 4 दिनों में काम पूरा करने के लिए कितने और पुरुषों को नियुक्त किया जाएगा, कितने और पुरुषों को नियुक्त किया जाएगा। प्यारे बच्चों एक बात ध्यान से रखो, 10 दिनों में टोटल काम होना है, वो कितने दिन काम कर रहे हैं, वो 4 दिन काम कर रहे हैं। 4 दिन उन्होंने काम कर लिया, अब कितने दिन में काम करेंगे, 6 दिन में काम कर रहे हैं। लेकिन मैं चाहता हूं कि वो 6 दिन में काम ना करके 4 दिन में ही काम कंप्लीट कर लें, तो मैं कितने व्यक्तियों की मुझे आवश्यकता पड़ेगी। तो हम देख लेते हैं, सिंपली फॉर्मूला लगाते हैं, कौन सा, M one D one is equal to M two D two. अठारह आदमी किसी काम को कितने दिन में करना है, उसे 6 दिन में करना है। 4 दिन तो कर ही चुके हैं, बाकी का 6 दिन का काम मुझे 4 दिन में कराना है। ठीक है प्यारे बच्चों, तो 18 आदमी किसी काम को अगर 6 दिन में कर सकते हैं तो कितने आदमी उसी काम को 4 दिन में कर सकते हैं। तो लिखेंगे 18 इंटू छः अपॉन चार, दो दूनी चार, दो तिया छः, दो नेम अठारह, नौ तिया सत्ताईस, यानी कि 27 आदमियों की जरूरत पड़ेगी उसी काम को मुझे 4 दिन में करवाने के लिए। तो प्यारे बच्चों मेरा ऑप्शन कौन सा होगा, मेरा ऑप्शन ए ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही होगा, 27 आदमियों की जरूरत पड़ेगी उसी काम को 4 दिन में करवाने के लिए। ठीक है प्यारे बच्चों, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। 42 क्वेश्चंस। फैक्टर बनाने हैं प्यारे बच्चों, सिंपली फैक्टर बनाने हैं और फैक्टर बनाने सॉल्व करते हैं प्यारे बच्चों। सिंपल बहुत आसान सा क्वेश्चन है और देख लेते हैं। ये कह रहा है एम एन, ये M N U square plus V square minus U V M square plus N square. प्यारे बच्चों सबसे पहले खोलते हैं, तो हम खोलते हैं M N U square plus M N V square minus के M square U V minus के एन स्क्वायर यू वी. अब प्यारे बच्चों जहां जहां एम है वो ले लेते हैं एक साथ, या हम यहाँ पे ले लेते हैं एम एन यू स्क्वायर ले लेते हैं और ये एक साथ लिख लेते हैं, और ये दोनों और ये दोनों एक साथ लिख लेते हैं। आओ लिखते हैं तो हमने लिखा M N U square minus के M square U V plus के M N V square minus के एन स्क्वायर यू वी. अब इन दोनों में से कॉमन ले लेते हैं, इन दोनों में से देखो, इन दोनों में से कॉमन एम कॉमन आ जाएगा एक तो, एक you common आ जाएगा, ठीक है, या हम लिख लेते हैं एम कॉमन आ गया और you common आ गया। तो यहां से क्या बचा प्यारे बच्चों, एक तो यू बचा और एक एन बचा, यानी कि यू एन कॉमन बचा। और यहां से एम कॉमन आ चुका है तो एम बचेगा और यानी कि वी एम बचेगा। कितना बचेगा, वी एम। प्यारे बच्चों यहां से देख लेते हैं क्या कॉमन आ सकता है, एक तो एन कॉमन आ सकता है और एक वी कॉमन आ सकता है। एन और वी कॉमन आ गया, कितना बचेगा, वी एम माइनस के एन कॉमन आ गया, वी कॉमन यानी कि यू एन कॉमन आ गया। प्यारे बच्चों अगर आप तुम देखोगे कि यहाँ पर यू एन प्लस का है, ये यू एन माइनस का है, यहाँ पे वी एम प्लस का है, यहाँ पे माइनस का है, यहाँ प्लस का। अगर माइनस कॉमन ले ले तो एक जैसा आ जाएंगे, तो कितना आ जाएगा एम यू, तो यू एन माइनस के वी एम, अगर हम माइनस कॉमन ले ले माइनस के एन वी, तो ये कैसे लिख सकते हैं हम, यू एन माइनस के वी एम। अब इन दोनों में से कॉमन ले लो प्यारे बच्चों, क्या कॉमन लोगे, U N, U N minus के वी एम कॉमन ले लो। तो यहां से पहले हम यू लिख लेते हैं, एम और यू कैसे भी लिख लो, एम यू भी लिख सकते हैं, यू एम भी लिख सकते हैं। यू एम माइनस के वी एन, एन भी लिख लो या वी एम लिख लो, एक ही बात है। तो हमारे पास आंसर कितना आएगा, यू एन माइनस के V M bracket U M minus के वी एन, यानी दोनों में हमारा क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। दोनों में देखो नेगेटिव कहां पे मिल रहा है मुझे, यू एन माइनस के वी एम, दोनों में नेगेटिव, ऊपर पॉजिटिव नेगेटिव है, ऊपर पॉजिटिव नेगेटिव है, नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, प्लस दो ये होगा प्यारे बच्चों, ये भी नहीं होगा, दोनों में नेगेटिव मिल रहा है, U N minus V M bracket U M minus V N. तो सी ऑप्शन प्यारे बच्चों हमारा बिल्कुल सही होगा। कौन सा ऑप्शन सही होगा प्यारे बच्चों, सी ऑप्शन, सी ऑप्शन प्यारे बच्चों हमारा बिल्कुल सही होगा। कौन सा है C option, U N minus के वी एम और यू एम माइनस के वी एन, यानी दोनों में नेगेटिव मिल रहा है, तो हमारा सी ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 43।
वैल्यू निकालनी है, बहुत आसान सा क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, बोडमास रूल लगाना है और इसकी वैल्यू निकाल देनी है और निकाल देते हैं। सबसे पहले ये सॉल्व करो प्यारे बच्चों, सबसे पहले ये सॉल्व करो, दो दूनी चार और एक, चार में से एक गया तीन बटे दो, तो ये इसका आंसर कितना आएगा तीन बटे दो। अब तीन में से तीन बटे दो हटा लो, कितना होगा तीन दूनी छः, छः में से तीन गया तीन, यानी कि तीन बटे दो, यानी इसका आंसर मुझे तीन बटे दो मिल गया। अब ये कितना है चार दूनी आठ, नौ बटे दो माइनस तीन बटे दो, तो घटा लेते हैं प्यारे बच्चों, तो कितना आएगा छह बटे दो, तो कितना आएगा तीन आ जाएगा। तो इस पूरे का आंसर, इस पूरे एक्सप्रेशन का आंसर हमारा कितना आया, इस पूरे एक्सप्रेशन का आंसर आया तीन आया। ठीक है प्यारे बच्चों, अब तेरह दूनी छब्बीस और एक सत्ताईस बटे दो में से हम क्या कर ले, तीन को घटा लें, तो घटा लेते प्यारे बच्चों, दो सत्ताईस माइनस छः, तो सत्ताईस में से छह गया इक्कीस बटे दो, और फ्रैक्शन में निकालें तो कितना आएगा दस सही एक बटे दो। तो, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, बी ऑप्शन प्यारे बच्चों हमारा बिल्कुल सही। बहुत आसान सा क्वेश्चन था प्यारे बच्चों, आपको जस्ट सॉल्व करना था। आप पहले ब्रैकेट ऑफ करना होता है, फिर डिवीजन करना होता है, फिर मल्टीप्लिकेशंस करना होता है और फिर सब्ट्रैक्शन करना होता है। बोडमास के क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में आते हैं, आपको सॉल्व करना अच्छे से आना चाहिए। ठीक है प्यारे बच्चों, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, फोर्टी फोर्थ क्वेश्चन। ये कह रहा है what is the percent of least number and the greatest number if three by five, nine by five, one by five, seven by five are arrange in ascending और डिसेंडिंग ऑर्डर। सबसे छोटी संख्या का सबसे बड़ी संख्या से प्रतिशत क्या है यदि इसको आरोही या अवरोही क्रम में व्यवस्थित किया जाता है। तो प्यारे बच्चों सबसे छोटी संख्या क्या है, एक बटे पांच है। सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, नौ बटे पांच है। इसका प्रतिशत निकालना है तो बहुत आसान सा क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, बीच बीच की मल्टीप्लाई बाहर, बाहर की मल्टीप्लाई यानी पांच से पांच कटेगा तो कितना होगा सौ बटे नौ, और सौ बटे नौ क्या उतना होता है ग्यारह सही एक बटे नाइन प्रतिशत। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। एक बटे पांच का नौ बटे पांच से परसेंटेज निकालना है कि एक बटे पांच नौ बटे पांच का कितना प्रतिशत है, तो हम ऊपर क्या लिखेंगे एक बटे पांच लिखेंगे और नीचे क्या लिखेंगे नौ बटे पांच। पांच से पांच कैंसिल हो जाएगा तो एक बटे नौ, वन गुणा हंड्रेड डिवाइडेड बाई नौ, तो सौ बटे नौ कितना होता है प्यारे बच्चों ग्यारह सही एक बटे नौ प्रतिशत। ठीक है प्यारे बच्चों, सिंपल सा था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
सॉल्व करना है प्यारे बच्चों, और सॉल्व कर देते हैं, सिंपल हल कर देना है। इक्वेशन है प्यारे बच्चों, सॉल्व कर देते हैं three five x minus seven plus two nine x minus eleven is equal to four eight x minus seven और माइनस के एक सौ ग्यारह। सॉल्व कर देते हैं प्यारे बच्चों, तो कितना होगा, पाँच तीन पंद्रह x minus twenty one plus eighteen x minus twenty two is equal to आठ चौक बत्तीस, थर्टी टू एक्स माइनस सात चौक अट्ठाईस माइनस के एक सौ ग्यारह। अब एक्स एक्स को एक तरफ कर लेते हैं, बाकी सबको एक तरफ कर लेते हैं। आओ करते हैं, fifteen x plus eighteen x minus के thirty two x is equal to minus के ट्वेंटी एट माइनस के वन वन वन, इधर माइनस इक्कीस प्लस इक्कीस, इधर माइनस बाईस प्लस के बाईस। इधर देख लेते हैं, आठ पाँच तेरह, हासिल लगा एक, एक दो एक तैतीस एक्स माइनस के बत्तीस एक्स इज इक्वल टू, इन दोनों को जोड़ते हैं, इन दोनों को जोड़ते हैं, फिर घटा लेते हैं। क्या होगा, एक सौ ग्यारह अट्ठाईस आठ और एक नौ तीन वन थर्टी नाइन, कितना हो जाएगा वन थर्टी नाइन प्लस इक्कीस और बाईस जोड़ लेते हैं प्यारे बच्चों, इक्कीस और बाईस कितना होगा, दो तीन यानी कि तैतालीस। तो ये हो जाएगा प्यारे बच्चों, ये हो जाएगा x और ये की minus one thirty nine plus forty three, यानी वन थर्टी नाइन में से फोर्टी थ्री घटाओगे तो देख लेते हैं कितना आएगा। ये होगा आपका x इक्वल टू 139 में से 43 घटाओगे, 9 में से 3 गया 6 बचेगा, और 13 में से 4 गया प्यारे बच्चों तो कितना बचेगा 9, यानी कि माइनस के 96। तो कौन सा ऑप्शन सही है, ए ऑप्शन प्यारे बच्चों हमारा बिल्कुल सही है। सिंपल है, सॉल्व करना है प्यारे बच्चों, सॉल्व करोगे एक्स एक्स को एक तरफ कर लो और बाकी कांस्टेंट को एक तरफ कर लो और बड़ी ही आसानी से हम इसका आंसर दे सकते हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अब आप गए क्वेश्चन नंबर 46। ये कह रहा है the farmer divides his herd of n cow among his four sons so that first son gets one half of the herd, the second son get one by four, third son get one by fifth, fourth son fourth son gets seven, then n की वैल्यू। एक किसान अपने n गायों के झुंड को अपने चार बेटों में इस प्रकार बांटता है कि पहले बेटे को आधा झुंड मिलता है, पहले को कितना मिलता है एक बटे दो मिलता है, दूसरे बेटे को एक चौथाई मिलता है, एक चौथाई मिलता है, तीसरे बेटे को एक वन बाई फाइव मिलता है, और चौथे बेटे को सात गाय मिलती है। तो प्यारे बच्चों कुछ नहीं करना है, पहले इन दोनों को, तीनों को जोड़ दो और वन में से घटा दो, तो बाकी जो फ्रैक्शन है वो किसको मिल रहा है, चौथे भाई को मिल रहा है। तो इन तीनों को पहले जोड़ लो, इन तीनों को पहले जोड़ लो, तो कितना होगा, एलसीएम कितना हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा बीस, तो कितना होगा दस प्लस चार पंजे बीस प्लस पांच चौका बीस, उन्नीस बटे बीस, यानी कि उन्नीस बटे बीस जो भाग है वो बाकी भाग तीन भाइयों को मिल गया। तो चौथे भाई को कितना मिला, एक में से घटा लो, वन में से उन्नीस बटे बीस भाग बीस घटाओगे तो कितना होगा, एक बटे बीस भाग। तो आपका कितना होगा, चौथे फोर्थ ब्रदर को कितना मिलेगा, फोर्थ ब्रदर को मिलेगा वन माइनस उन्नीस बटे बीस, यानी कि एक बटे बीस भाग। यानी कि जो एक बटे बीस भाग है वो कितनी गायों के बराबर है, वो सात गायों के बराबर है। तो पूरा फ्रैक्शन कितना होता है, एक होता है प्यारे बच्चों, तो एक की वैल्यू निकाल देने, वही एन की वैल्यू होगी। तो एक बटे बीस भाग कितने के बराबर है प्यारे बच्चों, सात के बराबर है। तो एक भाग कितना होगा, सात गुणा बीस, यानी कि एक सौ चालीस, यानी कि कुल गाय कितनी है प्यारे बच्चों, एक सौ चालीस गाय हैं। कितनी है प्यारे बच्चों, एक सौ चालीस गाय हैं। तो n की वैल्यू कितनी होगी प्यारे बच्चों, n की वैल्यू होगी आपकी एक सौ चालीस, यानी कि बी ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही होगा। बहुत आसान सा क्वेश्चन था, तीन भाइयों को फ्रैक्शन है, चौथे भाई को फ्रैक्शन निकालो, उसके बराबर रखो। चौथे भाई को एक बटे बीस भाग मिला है, चौथे भाई को कितना मिला है, एक बटे बीस भाग मिला है, और एक बटे बीस भाग की वैल्यू कितने के बराबर है, सात के बराबर। तो एक की वैल्यू कितने के बराबर होगी, एक सौ चालीस के बराबर, यानी कि कुल गाय कितनी है प्यारे बच्चों, एक सौ चालीस है। ठीक है प्यारे बच्चों, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा अच्छा क्वेश्चन है, रोम्बस का क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, अच्छा क्वेश्चन है, आओ इसको सॉल्व करते हैं। ये कह रहा है एबीसीडी is rhombus, ABCD एक रोम्बस बना लेते हैं, एबीसीडी एक रोम्बस, चारों भुजाएं जिसकी समान होती हैं, four sides are equal, whose one angle is 60 degree, एक एंगल को हम 60 डिग्री मान लेते हैं प्यारे बच्चों। The ratio of length of its diagonal, इसके डायगोनल की लेंथ का रेशियो निकालना है। एबीसीडी एक समचतुर्भुज है जिसका एक कोण 60 डिग्री है, तो इसके विकर्णों की लंबाई का अनुपात। तो प्यारे बच्चों रोम्बस भी क्या होता है, एक पैरेललोग्राम होता है और जिसमें अपोजिट एंगल क्या होते हैं, बराबर होते हैं। अपोजिट एंगल अगर बराबर होते हैं और ए और डी का सम किसके बराबर होता है, 180 के बराबर। ठीक है, तो ये भी कितना होगा प्यारे बच्चों, ये भी होगा 60 डिग्री और ये 60 है तो ये कितना होगा 120 डिग्री और ये भी कितना होगा 120 डिग्री। ठीक है प्यारे बच्चों, हमने एंगल बना लिए। अब बनाते हैं इसके विकर्ण। डायगोनल्स क्या होते हैं, वो एंगल को इक्वली पार्ट्स में क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। प्यारे बच्चों इसकी साइड मान लेते हैं ए ए ए और ए, तो हम निकाल लेते हैं, दूसरा दूसरे फिगर बनाते हैं।
ये इस प्रकार पहले ये बनाते तो ये 60 डिग्री हो गया, ये पूरा 120 डिग्री है प्यारे बच्चों, ये पूरा कितना है 120 डिग्री है। ये अगर पूरा 120 डिग्री है तो ये कितना होगा 60 डिग्री और ये कितना होगा 60 डिग्री। ये भी पूरा 120 डिग्री है तो ये भी कितना होगा 60 डिग्री और ये भी कितना होगा प्यारे बच्चों 60 डिग्री और ये कितना, ये भी 60 डिग्री होगा प्यारे बच्चों, ये भी कितना होगा 60 डिग्री होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये 120 डिग्री है, ये भी 60 डिग्री। हाँ तो प्यारे बच्चों अगर आप देखेंगे, ध्यानपूर्वक देखेंगे, ये A D C in triangle, in triangle A D C अगर देखेंगे तीनों एंगल क्या है इक्वल है। ट्रायंगल ए डी सी में देखेंगे तीनों एंगल इक्वल है। अगर ये साइड ए है और ये भी ए है तो ये भी कितना होगी ए होगी, यानी कि एक बी डी हमें कितनी मिल गई, बी डी हमें कितनी मिल गई ए मिल गई। एक डायगोनल की लेंथ हमें कितनी मिल गई ए मिल गई। प्यारे बच्चों डायगोनल की लेंथ कितनी मिल गई ए। अब प्यारे बच्चों एक मिनट मैं इसको मिटा देता हूं, आपको इस प्रकार से देखो ये लेंथ मिल गई ए। अब हम दूसरा डायगोनल खींच लेते हैं। अब ये दूसरा डायगोनल खींचा मैंने, ये ओ पर मीट किया, ठीक है। तो अगर ये पूरी ए है तो डायगोनल एक दूसरे को क्या कर सकते हैं इक्वली बाइसेक्ट करते हैं। तो ओडी कितना होगा प्यारे बच्चों ए बाई टू, कितना होगा प्यारे बच्चों ओडी होगा हमारा ए बाई, मैं दूसरी फिगर बना लेता हूँ प्यारे बच्चों, दूसरी फिगर बना लेता हूँ तो आपको बड़ी आसानी से समझ में आएगा। ये थर्टी डिग्री होगा प्यारे बच्चों, ये थर्टी डिग्री क्योंकि सिक्सटी डिग्री है और ये थर्टी डिग्री होगा, ठीक है। मैं एक दूसरी फिगर बनाता हूँ, देखो मैं दूसरी फिगर बनाता हूँ, ये हमें प्राप्त, ये हमें मिल गई, ये हमें ये पूरी ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है, ठीक है। ये पूरी बी डी कितनी है प्यारे बच्चों ए है तो ये ओ है तो ये कितना हो जाएगा ए बाई टू, यानी आधी आधी होती है, कितना होता है आधी आधी, इक्वली बाइसेक्ट करती है। ये हो गई ए बाई टू और ये ए है, ये ए है, ये ए है, ये ए है, ये ए बाई टू है, ये ए है। और हमेशा ध्यान रखो रोम्बस में जो डायगोनल होते हैं वो 90 डिग्री पर बाइसेक्ट करते हैं, यानी कि अब हमें निकालना है कि ओसी कितना होगा, हमें निकालना है ओसी और उसका दुगना कर देंगे तो पूरा एसी निकल आएगा। तो प्यारे बच्चों ये ट्रायंगल लो ओडीसी, ट्रायंगल कौन सा लोगे ओडीसी, जो राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है। एंगल कौन सा लेंगे हम in triangle, in triangle ODC, जो राइट है ओडीसी क्या है, एक राइट एंगल ट्रायंगल है और 90 डिग्री के सामने वाली साइड क्या होती है हाइपोटेन्यूज होती है। तो हम लिखेंगे A square is equal to A by two का whole square plus O C का होल स्क्वायर, ठीक है प्यारे बच्चों। ये हो जाएगा, उसको उधर ले जाओ, A square minus A square by four is equal to O C square, कितना होगा प्यारे बच्चों ओ सी स्क्वायर। तो ये कितना हो जाएगा, three A square by four is equal to O C square. तो ओ सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी प्यारे बच्चों, under root three A by two. ये तो हो गई ओ सी। अब ए सी कितना होगा, इसका दुगना होगा क्योंकि इक्वली बाइसेक्ट करते हैं। तो ए सी कितना होगा प्यारे बच्चों, ए सी होगा two into root three A by two A, यानी कि रूट थ्री ए। हमें दूसरा डायगोनल मिल गया जिसकी लेंथ कितनी है, रूट थ्री ए, और पहले डायगोनल की लेंथ कितनी थी प्यारे बच्चों, ए थी। तो इन दोनों का रेशियो कितना आएगा, पहले दूसरे ये डायगोनल की लेंथ कितनी है रूट थ्री ए और पहले वाले की कितनी है ए, तो रेशियो कितना आ जाएगा रूट थ्री बाई वन, यानी कि रूट थ्री रेशियो वन। कितना आएगा प्यारे बच्चों, रूट थ्री रेशियो वन। अच्छा क्वेश्चन था प्यारे बच्चों, ध्यान रखना होता है कि इसमें रोम्बस की प्रॉपर्टी क्या क्या लगी है। पहली प्रॉपर्टी, सारे साइड्स क्या होती हैं, इक्वल होती हैं, पहली बात। दूसरी बात, डायगोनल इक्वली बाइसेक्ट करते हैं और कितने एंगल पे बाइसेक्ट करते हैं, नब्बे डिग्री पर। कितने एंगल पे बाइसेक्ट करते हैं, नब्बे डिग्री पर, ठीक है। हमने और दूसरा एंगल को, जो डायगोनल एंगल को इक्वली बाइसेक्ट करते हैं, अगर पूरा एंगल 120 है तो डायगोनल 60 डिग्री और 60 डिग्री में डिवाइड कर देगा। एंगल को बाइसेक्ट करते हैं, कैसे करते हैं देखो मैं आपको फिगर में समझाता हूं, सारी प्रॉपर्टी समझाता हूं फिगर्स में प्यारे बच्चों, कि अगर ये 60 है तो एंगल अपोजिट इक्वल होते हैं, तो अपोजिट वाला भी कितना होगा, 60 डिग्री होगा, ठीक है। और ये ए और डी ये पैरेललोग्राम भी होता है, रोम्बस क्या होता है, पैरेललोग्राम भी। तो दो एक साइड के जो ट्रांसवर्स स्लाइस है उसके एक साइड के एंगल का सम कितना होता है 180 डिग्री। अगर एक 60 है तो दूसरा कितना होगा 120 डिग्री। अगर ये 120 है ये 120 हो जाएगा, ये 60 है तो ये 60 हो जाएगा। अब जो ये डायगोनल है ये इक्वली, ये क्या करते हैं, इक्वली बाइसेक्ट करते हैं। अगर ये पूरा 120 डिग्री है तो ये 60 डिग्री 60 डिग्री में डिवाइड कर देगा प्यारे बच्चों। अगर ये ये देख लेते हैं, इधर देखो, ये पहले बाद में देख लेते हैं। अगर ये 120 है तो ये 60 डिग्री और 60 डिग्री में क्या कर देगा प्यारे बच्चों, डिवाइड कर देगा। तो हमने देखा एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बनाया था, फिर से बना देता हूं ये देखो, ये ए, ये बी, ये सी और ये डी, ये डायगोनल है प्यारे बच्चों। ये 120 डिग्री था तो ये कितने में डिवाइड होगा, 60 डिग्री। ये कितने में डिवाइड होगा, 60 डिग्री में। ये भी 60 डिग्री में है, ये पूरा 120 डिग्री है तो ये भी 60 डिग्री में और ये भी 60 डिग्री में। एंगल की सारी साइड इक्वल होती है, ए ए ए ए। तो अगर ये ट्रायंगल देखो ए डी बी, इसमें 60 डिग्री 60 डिग्री 60 डिग्री इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो अगर ये ए है ये है तो तीसरी साइड भी क्या होगी, ए। यानी कि पहला डायगोनल हमें क्या मिल गया, ए मिल गया। अब हमें दूसरा डायगोनल निकालना है। दूसरे डायगोनल के लिए मैंने आपको बताया था दूसरा डायगोनल कैसे निकालेंगे। आपको क्या करें, यहाँ पर दोनों डायगोनल को मीट आउट कर दें, किस पे, ओ पर, ठीक है। तो ये ए बाई टू होगा आधा आधा बढ़ जाएगा, इसकी लेंथ निकालनी है और ये डायगोनल हमेशा 90 डिग्री पर बाइसेक्ट करते हैं। कितने डिग्री पर प्यारे बच्चों? 90 डिग्री पर बाइसेक्ट करते हैं। पाइथागोरस थ्योरम लगाइए, ओसी की वैल्यू निकालिए पाइथागोरस थ्योरम से और फिर उसका दुगना कर दोगे तो एसी आ जाएगा, दूसरे डायगोनल की लेंथ आ जाएगी और दोनों का रेशियो ले लीजिए। अच्छा क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, ऐसा क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में आता है, तो आपको सारी प्रॉपर्टीज रोम्बस के बारे में पता होनी चाहिए। ठीक है प्यारे बच्चों, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन 48 से है। अच्छा क्वेश्चन है 48 का, प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, अच्छा क्वेश्चन है, आपको ऐसा क्वेश्चन आना चाहिए। ये कह रहा है what is the probability that leap year selected at a random will contain 53 Sunday. Leap year में 53 संडे होंगे, इस प्रकार की प्रोबेबिलिटी क्या होगी? तो प्यारे बच्चों हम जानते हैं कि लीप ईयर में कितने दिन होते हैं, लीप ईयर में होते हैं 366 दिन। तो 7 से डिवाइड करते हैं, तो 7 से अगर डिवाइड करें 366 को तो आप देखेंगे सात चौक, सात पंजे पैंतीस, कितना हो जाएगा, एक आ जाएगा 16, सात दूनी चौदह, यानी कि रिमाइंडर कितना आया, 2 आया, यानी कि 52 वीक्स होंगे। कितने होंगे? 52 वीक्स, और हर वीक में एक संडे तो होगा ही होगा, तो 52 संडे तो कंफर्म होंगे, 52 संडे तो कंफर्म होंगे। जो भी कंफर्म चीज होती है उसकी प्रोबेबिलिटी नहीं निकाली जाएगी, यानी 52 वीक्स तो होंगे ही होंगे, 2 दिन एक्स्ट्रा होंगे। अब हम इस 2 दिन में देखेंगे, हम इस 2 दिन में देखेंगे क्या प्रोबेबिलिटी चल रही है, क्योंकि 52 वीक्स तो होंगे ही, हर वीक में एक संडे तो आएगा ही आएगा, तो 52 वीक्स में 52 संडे तो आएंगे, यानी 53rd संडे की बात करेंगे उसकी प्रोबेबिलिटी। तो इस 2 डेज में क्या आ सकता है प्यारे बच्चों, संडे आ सकता है, मंडे आ सकता है, मंडे आ सकता है या ट्यूसडे आ सकता है, ट्यूसडे आ सकता है, वेडनेस ट्यूसडे या वेडनेसडे आ सकता है, लगातार दिन आएंगे ना प्यारे बच्चों, वेडनेसडे आ सकता है, थर्सडे आ सकता है, थर्सडे, फ्राइडे, फ्राइडे, सैटरडे और सैटरडे और संडे। ठीक है प्यारे बच्चों, तो अगर आप देखें कि संडे कितनी बार आ सकता है, संडे एक और एक दो बार आ सकता है। संडे कितनी बार आ सकता है प्यारे बच्चों, संडे आ सकता है 2 बार। और टोटल दिन कितने होते हैं एक वीक में, 7 दिन होते हैं, तो प्रोबेबिलिटी कितनी होती है, दो बटे सात, दो बटे सात, यानी कि बी ऑप्शन प्यारे बच्चों हमारा बिल्कुल सही होगा। बी ऑप्शन 53 संडे आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, दो बटे सात। अगर आपसे बात करता नॉर्मल ईयर में, तो नॉर्मल ईयर में 365 दिन होते हैं, तो रिमाइंडर कितना बचता, एक रिमाइंडर बचता, तो एक रिमाइंडर बचता, तो टोटल दिन कितने हैं, 7, 7 में एक संडे आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, एक बटे सात। अगर नॉर्मल ईयर की बात करें तो आपका आंसर होता है एक बटे सात, और अगर लीप ईयर की बात करें तो आपका आंसर होता है दो बटे सात। ठीक है प्यारे बच्चों, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। हमारा क्वेश्चन है 49।
ये कह रहा है in a school three out of five student can participate in a competition, what is the probability of the student who do not make it to the competition. एक स्कूल में से पांच में से केवल तीन छात्र कंपटीशन में पार्टिसिपेट करते हैं, तो कितने छात्र पार्टिसिपेट नहीं करते हैं इसकी प्रोबेबिलिटी। पांच में से तीन करते हैं, दो नहीं करते होंगे, यानी जो नहीं करते हैं वो कितने हैं, दो, टोटल कितने हैं पांच, तो पॉइंटों में आंसर दे रखा है तो कितना होगा जीरो पॉइंट फोर। तो कौन सा ऑप्शन देगा, बी ऑप्शन हमारा प्यारे बच्चों बिल्कुल सही होगा। बहुत आसान सा क्वेश्चन, तीन करते हैं दो नहीं करते हैं तो प्रोबेबिलिटी कितनी होगी दो बटे पांच। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, वैल्यू निकालनी है, बहुत आसान सा क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, वैल्यूज निकालनी है। किसकी वैल्यूज निकालनी है, थ्री टू की दस की पावर सत्ताईस डिवाइडेड बाई टू का स्क्वायर कितना होगा चार और तीन का स्क्वायर कितना होगा नौ। पहले इसको ही सॉल्व करेंगे, इसको सॉल्व कर लेते हैं प्यारे बच्चों। सत्ताईस दूनी कितना होगा, सत्ताईस दूनी होगा आपका चौवन, और चौवन और दस कितना होगा चौसठ, यानी कि ये कितना होगा प्यारे बच्चों चौसठ बटे सत्ताईस डिवाइडेड बाई ये कितना होगा माइनस के पाँच। इसका क्यूब रूट लोगे तो ये कितना होगा चौसठ का क्यूब रूट कितना होगा चार, सत्ताईस का कितना होगा तीन, गुणा में लगा दो तो कितना हो जाएगा माइनस के वन अपॉन फाइव, तो कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों माइनस के फोर अपॉन फिफ्टी। बहुत आसान सा क्वेश्चन था प्यारे बच्चों, बहुत आसान सा क्वेश्चन था। कितना होगा माइनस फोर अपॉन फाइव, यानी कि डी ऑप्शन प्यारे बच्चों हमारा बिल्कुल सही होगा। सिंपल सा क्वेश्चन था, बहुत आसान सा क्वेश्चन था, आप बड़ी ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। आप प्यारे बच्चों अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन है फिफ्टी वन। सिंप्लीफाई करना है प्यारे बच्चों, सिंप्लीफाई करना है, सिंप्लीफाई करना है और सिंप्लीफाई कर लेते हैं। अगर आपको तीन संख्या बराबर दे रखी है तो उसको एक चौथी संख्या यानी के के बराबर मान लो। किसके बराबर मान लो, के के बराबर। तो हमें दे रखा है two A is equal to three B plus four C, तो इसको किसके बराबर मान लो, के के बराबर मान लो। तो सबसे पहले लिखेंगे two A is equal to K, three B is equal to K और four C is equal to K. ठीक है, तो ए की वैल्यू कितनी होगी के बाई टू, बी की वैल्यू कितनी होगी के बाई थ्री और सी की वैल्यू कितनी होगी के बाई फोर। अब हमें निकालना है A ratio B ratio C. तो प्यारे बच्चों ए हमें क्या निकालना है, A ratio B ratio C. हमें निकालना है A ratio B ratio C, यानी कि K by two Ratio K by three ratio K by four. Ratio में किसी भी नंबर से आप क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं सब में। तो आप इसका रेशियो कितना आएगा, one upon two ratio one upon three ratio one upon four. Fraction में एलसीएम ले लो, कितना होगा, बारह आ जाएगा, दो छंग बारह, तीन चौक बारह, चार तीन बारह। अब क्या होगा, बारह को हम काट सकते हैं, बारह से मल्टीप्लाई कर दो तो ये रेशियो कितना हो जाएगा, six ratio four ratio three. तो हमारा आंसर कौन सा होगा प्यारे, छः चार तीन। तो देख लेते हैं छः चार तीन किसमें है प्यारे बच्चों, छः चार तीन यानी कि सी ऑप्शन, सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा, छः चार तीन। तो कौन सा होगा, A ratio B ratio C किसके बराबर होगा, six ratio four, six ratio four ratio three हमारा बिल्कुल सही ऑप्शन होगा। अब देख लेते हैं कि हमने कैसे करा है। इस प्रकार आप देख सकते हैं कि कितना होगा, छः रेशियो फोर रेशियो थ्री हमारा क्या होगा, बिल्कुल सही ऑप्शन होगा। आओ प्यारे बच्चों अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। 53 क्वेश्चंस, 52 क्वेश्चंस। ये कह रहा है एक जनरल अपने छत्तीस हजार पांच सौ बासठ सैनिकों को एक ठोस वर्ग के रूप में तैयार करना चाहता है। उनने व्यवस्थित करने के बाद उसने पाया कि उनमें से कुछ बचे हुए, बहुत आसान सा क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, क्या ले लो इसका स्क्वायर रूट ले लो। एक स्क्वायर में व्यवस्थित करना चाहता है तो एक स्क्वायर रूट ले लो और स्क्वायर रूट में जितने बच जाए वही हमारा आंसर होता है, और ले लेते हैं। छत्तीस हजार पांच सौ बासठ का स्क्वायर रूट लेंगे, दो के जोड़े बनाओ तो कितना हो जाएगा, एक से काटोगे तो कितना हो जाएगा दो, पैंसठ उतार दो, एक और एक दो, कितना हो जाएगा उनतीस, नौ से जालो, नौ ने इक्यासी हासिल लगा आठ, नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह और आठ कितने हो जाएंगे छब्बीस, नौ से काटेंगे तो कितना हो जाएगा दो सौ इकसठ, यानी कि कितने बच्चे चार, चार सौ बासठ, नौ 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 अट्ठारह यानी कि अड़सठ, एक बार ही जाएगा तीन सौ इक्यासी, कितना बचा पहले बच्चों दो एकम दो में से एक गया दे एक, सोलह में से आठ गया इक्यासी, यानी कि इक्यासी सैनिक उसके बच जाएंगे। तो कितना आंसर आएगा, 81 आंसर आएगा। 81 हमारा आंसर बिल्कुल सही होगा। कितने सैनिक बच जाएंगे व्यवस्थित करने के बाद, इक्यासी सैनिक आपके बच जाएंगे। एक सौ इक्यानवे इधर आ जाएंगे, एक सौ इक्यानवे उधर रो में आ जाएंगे, एक सौ इक्यानवे कॉलम में आ जाएंगे, ठीक है। तो बचेंगे कितने प्यारे बच्चों, इक्यासी सैनिक उसके बच जाएंगे, ठीक है प्यारे बच्चों। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। 53 क्वेश्चंस, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आता ही आता है। 53 इस वाला को, ये वाला क्वेश्चन एग्जाम में आता है, ये इस प्रकार के क्वेश्चंस। तो देख लेते हैं 53 क्वेश्चंस को।
ठीक है, एक बैग में एक रुपया पचास पैसे और पच्चीस पैसे को सिक्के के रूप में छह सौ रुपए हैं, जो तीन अनुपात चार अनुपात बारह के अनुपात में है। तो पच्चीस पैसों के सिक्कों की संख्या निकाल करनी है। सिंपली आपको एक रुपए के कितने सिक्के मान लो आप, थ्री एक्स मान लो, थ्री एक्स है, पचास पैसे के फोर एक्स है और पच्चीस पैसे के बारह एक्स, ये सिक्कों की संख्या है। अब मुझे रुपए निकालने हैं कि इन सिक्कों को मल्टीप्लाई कर दो रुपए से तो रुपए निकले आएंगे। जैसे आपके पास एक रुपए के चार सिक्के हैं तो कितने रुपए हैं, एक गुणा चार, चार रुपए हैं। अगर आपके पास पचास पैसे के आठ सिक्के हैं तो पचास पैसे को पहले रुपए में कन्वर्ट करो, कितना हो जाएगा, एक बटे दो। तो पचास रुपए, पचास पैसे के आठ सिक्के हैं तो आठ को एक बटे दो से गुणा करोगे तो कितने रुपए, चार रुपए। अगर आप कहोगे कि मेरे पास पच्चीस पैसे के सोलह सिक्के हैं तो पहले पच्चीस पैसे को रुपए में कन्वर्ट करो, कितना आएगा, सौ बटे पच्चीस, यानी कि एक बटे चार। एक बटे चार को अगर सोलह से मल्टीप्लाई करो सिक्कों से तो कितना आ जाएगा आपके पास, चार रुपए आ जाएंगे। तो सिंपली है, सिक्कों को अगर रुपए से मल्टीप्लाई करो पर रुपीस से तो आपके पास टोटल रुपीस आ जाएंगे। अगर आपके पास एक रुपए है तो एक से मल्टीप्लाई करो, और अगर आपके पास पचास पैसे हैं तो एक बटे दो से मल्टीप्लाई करो, और अगर आप पच्चीस पैसे हैं तो एक बटे चार से मल्टीप्लाई करो। तो प्यारे बच्चों तीस सिक्कों की संख्या एक रुपए कितने, थ्री एक्स, तो रुपए कितने हो जाएंगे, एक से मल्टीप्लाई करो three x plus four x है प्यारे बच्चों, और एक बटे दो से मल्टीप्लाई करो तो फोर एक्स इंटू एक बटे दो प्लस ट्वेल्व एक्स इंटू एक बटे फोर। टोटल रुपए कितने प्यारे बच्चों, छह सौ रुपए। तो ये कितना हो जाएगा, three x plus two x plus three x is equal to six hundred. तीन और तीन छह दो आठ x, eight x is equal to कितना आ जाएगा प्यारे बच्चों, सिक्स हंड्रेड। अब एक्स की वैल्यू निकाल लेते हैं। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी प्यारे बच्चों, छह सौ बटे आठ, दो से काट लो, दो चौका आठ, कितना बचा तीन सौ, दो से काट लो कितना बचा डेढ़ सौ, दो से काटो कितना बचा पिछहत्तर, यानी कि x की वैल्यू कितनी आ जाएगी प्यारे बच्चों, पिछहत्तर आ जाएगी। अब हमें पच्चीस पैसों की संख्या निकालनी है, तो पच्चीस पैसों की संख्या कितनी है, बारह एक्स है, तो बारह एक्स से बारह से मल्टीप्लाई करो, पिछहत्तर की बारह से मल्टीप्लाई करो तो कितना आएगा, पाँच दूनी दस, हासिल लगा एक, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, फिर कितना आ जाएगा पाँच, फिर सात, जीरो, पाँच पाँच दस, हासिल लगा एक, सात और एक आठ और एक नौ। तो पच्चीस पैसों के सिक्कों की संख्या कितनी आ जाएगी, पच्चीस पैसे के सिक्के कितने होंगे प्यारे बच्चों, ये होंगे आपके नौ सौ। कितने होंगे, नौ सौ होंगे पच्चीस पैसों के सिक्कों की संख्या। तो हमारा जो आंसर होगा वो देख लेते हैं कौन सा आंसर है, बी ऑप्शन। बी ऑप्शन प्यारे बच्चों हमारा बिल्कुल सही है। पच्चीस पैसों के सिक्कों की संख्या कितनी होगी, नौ सौ होगी। और प्यारे बच्चों अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन फिफ्टी फोर्थ क्वेश्चन।
ये कह रहे हैं x माइनस वाई का 50 परसेंट, एक्स प्लस वाई के 30 परसेंट है, तो y x का कितना प्रतिशत है? तो ले लेते प्यारे बच्चों, तो ये कितना है x माइनस वाई का 50 परसेंट, एक्स प्लस वाई का 30 परसेंट है प्यारे। सौ से सौ कटा, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया। मल्टीप्लाई करो five x minus five y is equal to three x plus three y. अब एक्स एक्स को एक तरफ ले लो, five x minus three x is equal to three y plus five y. Five x two x हो जाएगा, two x is equal to eight y, दो से काट लो तो x is equal to four y. हमारे पास इक्वेशन आ गई x is equal to four y. पूछ रहा है कि y x का कितना प्रतिशत है, y को न्यूमरेटर में ले लो, x को डिनोमिनेटर में ले लो, कि y x का कितना प्रतिशत है। तो x की वैल्यू किसके बराबर रख दो, x की वैल्यू फोर वाई के बराबर रख दो, इंटू हंड्रेड करो, y से y कैंसिल, चार से काटोगे तो पच्चीस आ जाएगा। तो कितने प्रतिशत के बराबर है, पच्चीस प्रतिशत के बराबर है। तो कौन सा ऑप्शन सही है प्यारे बच्चों, ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। Y x के कितने प्रतिशत के बराबर है, y x के पच्चीस प्रतिशत के बराबर है। ठीक है प्यारे बच्चों, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा 55, 55 क्वेश्चंस देख लेते हैं। ये कह रहा है प्यारे बच्चों, क्या कह रहा है, two x plus two x plus two upon x, two x plus two upon x is equal to three. तो एक्स क्यूब हमें वैल्यू पर फाइंड आउट करनी है, x cube plus one upon x cube plus three. तो सबसे पहले इसी की वैल्यू की फाइंड आउट करनी है, x cube plus one upon x cube, इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। कैसे करें, सबसे पहले पूरे दोनों इक्वेशन को दो से डिवाइड कर दो, तो दो से डिवाइड कर दोगे तो ये हो जाएगा x प्लस ये हो जाएगा वन अपॉन एक्स और ये हो जाएगा थ्री बाई टू। अब हमें x cube plus one upon x cube की वैल्यू निकालनी है, कैसे निकालेंगे, x cube plus one upon x cube क्या होगा प्यारे बच्चों, पहले मैं लिख देता हूं, x cube plus one upon x cube होगा x plus one upon x, आगे होगा x square plus one upon x square minus के वन। यानी x plus one upon x की वैल्यू हमें पता है, हमें निकालनी है x square plus one upon x square की वैल्यू। तो कैसे निकालेंगे, आप ये वाली इक्वेशन वन को क्या कर दें, होल स्क्वायर ले लें। इक्वेशन वन का होल स्क्वायर ले लेंगे तो आप बड़ी ही आसानी से वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आप कर लेते हैं प्यारे बच्चों, इक्वेशन वन का होल स्क्वायर ले लेते हैं, x plus one upon x का होल स्क्वायर कितना होता है, x square plus one upon x square plus two. इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है, तीन बटे दो, इसका स्क्वायर होगा नाइन बटे चार, और दो उधर आ जाएगा प्यारे बच्चों तो कितना हो जाएगा माइनस के दो is equal to x square plus one upon x square. तो चार दूनी आठ, तो कितना हो जाएगा one upon four is equal to हो जाएगा x square plus one upon x square. तो x square plus one upon x square की वैल्यू कितनी मिल गई हमें, एक बटे चार। और वैल्यू पुटअप कर देते हैं प्यारे बच्चों, और वैल्यू पुटअप कर देते हैं x cube plus one upon x cube, एक बटे चार हमें मिल गई। तो हम जानते हैं x cube plus one upon x cube कितना होता है, x plus one upon x, और ये होगा x square plus one upon x square minus one. इसकी वैल्यू किसके बराबर है, थ्री बटे टू के बराबर है। इसकी वैल्यू किसके बराबर है, नौ कितनी होती है, एक बटे चार के बराबर, एक बटे चार माइनस वन, तो कितना होगा थ्री बटे टू इंटू माइनस के थ्री बटे फोर, कितना हो जाएगा माइनस के नौ बटे आठ। यानी x cube plus one upon x cube की वैल्यू हमें कितनी मिल गई, माइनस के नौ बटे आठ। कितनी मिल गई प्यारे बच्चों, माइनस के नौ बटे आठ। देखते हैं, लेकिन हमें निकालनी कितनी किसकी है, x cube plus one upon x cube plus three की वैल्यू निकालने में। किसकी वैल्यू निकालनी है, x cube plus one upon x cube, हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, x cube plus one upon x cube plus three. तो आप क्या करें, माइनस के नौ बटे आठ में किस क्या जोड़ दे, तीन जोड़ देते हैं। तो माइनस के नौ बटे आठ में प्यारे बच्चों अगर तीन जोड़ोगे तो कितना होगा, माइनस के नौ प्लस सत्ताईस बटे आठ। तो सत्ताईस में से नौ गया प्यारे बच्चों, कितना बचेगा आपका, बचेगा सत्ताईस में से अगर दस घटाओगे तो कितना बचेगा, सत्ताईस में से नौ गया, घटा लेते हैं, नहीं चौबीस हो, आठ तीन चौबीस, आठ तीन चौबीस में से अगर नौ गया चौदह, यानी पंद्रह बटे आठ, कितना बचेगा पंद्रह बटे आठ, यानी पंद्रह बटे आठ हमारा बिल्कुल सही ऑप्शन होगा, यानी कि सी ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही होगा। हम क्या पहले हम क्या निकालें, x cube plus one upon x cube की वैल्यू निकालें और उसके बाद जो भी आंसर आए उसे तीन जोड़ दे तो हमारा बिल्कुल सही ऑप्शन आएगा। X cube plus one upon x cube का कैसे निकालेंगे, x plus one upon x, x square plus one upon x square minus one. X plus one upon x की वैल्यू हमने यहाँ से निकाली तीन बटे दो। उसके बाद क्या निकालेंगे, x square plus one upon x square, कौन से निकालेंगे, x square plus one upon x square निकालेंगे प्यारे बच्चों। और वो कैसे निकालेंगे, इसका होल स्क्वायर करें, किसका, x plus one upon x का होल स्क्वायर करेंगे, वहां से हम x square plus one upon x square की वैल्यू निकाल देंगे। ठीक है प्यारे बच्चों, फॉर्मूले आने चाहिए, इस प्रकार के क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। और प्यारे बच्चों अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं हमारा क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 देख लेते हैं हम क्या कह रहा है प्यारे बच्चों।
ये कह रहा है अगर a plus B plus C की वैल्यू 9 है, a b plus b c plus c a की वैल्यू 26 है, तो a cube plus b cube plus c cube minus three a b c का मान निकालिए। पहले बच्चों सिंपल फॉर्मूला है। क्या फॉर्मूला होता है? फॉर्मूला में पता होना चाहिए a cube plus b cube plus c cube minus three a b c की वैल्यू होती है a plus B plus c, a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a. तो हमें a plus B plus C की वैल्यू तो पता है 9, और माइनस अगर कॉमन ले लेंगे तो ये हो जाएगा a b plus b c plus c a, इसकी वैल्यू भी पता है 26 है। हमें a square plus b square plus c square की वैल्यू नहीं पता है, तो प्यारे बच्चों इसकी वैल्यू हमें निकालनी पड़ेगी। कैसे निकालनी पड़ेगी? सबसे पहले हम क्या करें, a plus B plus C का होल स्क्वायर का फॉर्मूला खोलते हैं। कैसा होगा, a square plus b square plus c square plus two bracket में a b plus b c plus c a. यहां से हम निकालेंगे इसकी value. A plus B plus C नौ, नौ का स्क्वायर कितना हो जाएगा 81, तो कितना हो जाएगा a square plus b square plus c square plus दो, a b plus b c plus c a छब्बीस, छब्बीस दूनी बावन, इस बावन को इधर ले जाओ, इक्यासी में से बावन घटाया, इक्यासी में से बावन घटाया तो a square plus b square plus c square की वैल्यू आ जाएगी। और प्यारे बच्चों इक्यासी में से बावन घटाते हैं तो ग्यारह में से दो गया नौ बचेंगे, सात में से पांच गया दो बचेंगे, यानी कि ट्वेंटी नाइन आ जाएगी। कितनी आ जाएगी? ट्वेंटी नाइन आ जाएगी। A square plus b square plus c square की वैल्यू कितनी आ जाएगी? Twenty nine. सबकी वैल्यू अब हमें मिल गई है, a plus B plus C की वैल्यू मिल गई है, a square plus b square plus c square की वैल्यू मिल गई है, और माइनस अगर कॉमन ले लेंगे तो a b plus b c plus c a की वैल्यू हमें पता है। अब हम बड़ी आसानी से निकाल देंगे। और बच्चों निकालते हैं, हमें निकालना है a cube plus b cube plus c cube minus three a b c, जो कितना होता है a plus B plus c bracket a square plus b square plus c square minus अगर कॉमन ले लेंगे तो अंदर प्लस हो जाएंगे a b plus b c plus c a. A plus B plus C की वैल्यू है आपकी नौ, a square plus b square plus c square की वैल्यू है प्यारे बच्चों twenty nine minus a b plus b c plus c a कितना है छब्बीस है, तो कितना हो जाएगा नौ, उनतीस में से छब्बीस गया तीन, यानी कि नौ तिया सत्ताईस। कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों नौ तिया सत्ताईस, यानी कि सत्ताईस आंसर हमारा बिल्कुल सही होगा। देख लेते कौन सा ऑप्शन सही है।
ए ऑप्शन प्यारे बच्चों हमारा बिल्कुल सही है। कौन सा ऑप्शन सही है? A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का मान कितना आया प्यारे बच्चों? सत्ताईस आया, जो कि ए ऑप्शन प्यारे बच्चों हमारा बिल्कुल सही है। फॉर्मूले पता है तो आप बड़ी आसानी से कर लेंगे, और अगर फॉर्मूले नहीं पता है तो आपको दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। ठीक है, आइए फिफ्टी सेवेंथ क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, क्वेश्चन है, आसान सा क्वेश्चन है। कंटिन्यू प्रोडक्ट बताना है, one plus x, one plus x, one plus x square, one plus x four, one plus x eight और वन माइनस एक्स। तो प्यारे बच्चों इसको और इसको साथ में लिख लेते हैं, तो one plus x, one minus x, one plus x square, one plus x की पावर फोर और वन प्लस एक्स की पावर एट। तो ये देखोगे a plus b, a minus b क्या होगा, a square minus b square, और वन का स्क्वायर क्या होता है, वन ही होता है। तो हम क्या लिख सकते हैं इसको, one minus x square, one plus x square, one plus x की पावर फोर और वन प्लस एक्स की पावर एट। ये बहुत आसान सा क्वेश्चन है प्यारे बच्चों। ये फिर भी होगा a, a square minus b square, a, a square plus b square, a नहीं, a plus b, a minus b, a square minus b square. तो ये भी क्या है, ए माइनस बी, बी क्या है, x square, a plus b, b क्या है, एक्स स्क्वायर। तो कौन सा फॉर्मूला होगा, स्क्वायर खुल जाएगा तो कितना जाएगा, वन माइनस एक्स की power four, one plus x की पावर फोर, वन प्लस एक्स की पावर एट। फिर a minus b, a plus b कितना खुलेगा, a square minus b square, one का स्क्वायर वन ही होता है, तो ये हो जाएगा वन माइनस एक्स की पावर एट, वन प्लस एक्स की पावर एट। फिर वो खोला one a minus b, a plus b कितना होगा, a square minus b square, कितना होगा, a square minus b square. तो ए स्क्वायर वन का स्क्वायर वन, यानी कि एक्स की पावर कितना होगा, सिक्सटीन। तो फाइनल आंसर कितना होगा हमारा, वन माइनस एक्स की पावर सिक्सटीन, यानी कि ए ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही है। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, किताबों में भी दे रखा है। सिंपली आपको, आपको ए माइनस बी और ए प्लस बी का फॉर्मूला खोलना था, लगातार खोलना था। One plus x, one minus x, a plus b, a minus b, one minus x square, फिर one minus x square, one plus x square कितना होगा, वन माइनस एक्स की पावर फोर, फिर वन माइनस एक्स की पावर फोर, वन प्लस एक्स की पावर फोर, वन माइनस एक्स की पावर एट, फिर वन माइनस एक्स की पावर एट, वन प्लस एक्स की पावर एट कितना होगा, वन माइनस एक्स की पावर सिक्सटीन। तो हमारा आंसर कौन सा होगा, वन माइनस एक्स की पावर सिक्सटीन। और प्यारे बच्चों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, फिफ्टी एट्थ क्वेश्चन, फिफ्टी एट्थ क्वेश्चन की ओर चलते हैं प्यारे बच्चों। फिफ्टी एट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है।
फिफ्टी एट्थ क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कह रहे हैं एक पानी की टंकी जिसका डायमेंशन 1.5 मीटर, 0.75 मीटर और 0.48 मीटर है, भरा हुआ है। इसकी सामग्री को एक अन्य खाली टैंक में खाली कर दिया जाता है जिसका आधार एक वर्ग मीटर है, यानी कि लंबाई गुणा चौड़ाई कितनी है, एक वर्ग मीटर है। तो जल स्तर कितना बढ़ेगा? सिंपल है प्यारे बच्चों, इसका वॉल्यूम निकालो और पानी की टंकी में जितना पानी है उसका वॉल्यूम निकालो, यानी कि आयतन निकालो और उस आयतन को दूसरी वाली टंकी के आयतन के बराबर रख दो, ठीक है। और दूसरी वाली टंकी का लंबाई गुणा चौड़ाई कितनी दे रखी है, एक रखी है, आपको ऊंचाई निकालनी है, यानी कि लंबाई गुणा चौड़ाई इंटू ऊंचाई उसके आयतन के बराबर रख दो, आप बड़ी आसानी से ऊंचाई निकाल सकते हैं। सबसे पहले आप पानी की टंकी का क्या निकालो, वॉल्यूम निकालो। वॉल्यूम कितना हुआ, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, ये फॉर्मूला होता है। तो आयतन निकालो, जीरो, वन पॉइंट फाइव कितना हो जाएगा, वन पॉइंट फाइव गुणा zero point seven five into zero point four eight, one point five into zero point seven five into four zero point four eight. और प्यारे बच्चों मल्टीप्लाई कर देते हैं, देख लेते हैं कितना आता है। पॉइंट हटाओ दस बढ़ाओ, पॉइंट हटाओ दो जीरो बढ़ाओ, पॉइंट हटाओ दो जीरो बढ़ाओ, ठीक है। अब पंद्रह पिछहत्तर और फोर्टी एट की मल्टीप्लाई करते हैं, पंद्रह पिछहत्तर पचम पच्चीस हासिल लगा दो, पाँच दो सात, पाँच सत्ते पैंतीस हासिल लगा तीन, और ये हो जाएगा सात और तीन दस पाँच, सात और पाँच बारह हासिल लगा एक, ग्यारह सौ पच्चीस। कितना आया इसका, ग्यारह सौ पच्चीस। अब ग्यारह सौ पच्चीस की प्यारे बच्चों अड़तालीस से मल्टीप्लाई करते हैं तो देखते हैं कितना आता है। आठ पंजे चालीस, आठ पंजे चालीस हासिल लगा चार, आठ दूनी सोलह और चार बीस हासिल लगा दो, आठ दो दस हासिल लगा एक, आठ और एक नौ, पाँच चौका बीस हासिल लगा दो, चार दूनी आठ और दो दस हासिल लगा एक, चार और एक पाँच और चार, कितना आया जीरो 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 नौ पाँच चौदह, यानी कि फिफ्टी फोर थाउजेंड। तो वॉल्यूम कितना आया प्यारे बच्चों, फिफ्टी फोर थाउजेंड, एक दो तीन, नीचे जीरो कितने हैं, छः, एक दो तीन चार पाँच छः, पाँच जीरो है, पाँच जीरो है। तो एक जीरो एक जीरो एक जीरो यानी कि जीरो पॉइंट फाइव फोर। वॉल्यूम कितना आया प्यारे बच्चों, हमारा वॉल्यूम आया हमारा जीरो पॉइंट फाइव फोर। कितना वॉल्यूम आया, जीरो पॉइंट फाइव फोर। आप क्या करो, दूसरी टंकी के वॉल्यूम के बराबर रख दो। दूसरी टंकी का वॉल्यूम कितना है, वॉल्यूम का फॉर्मूला कितना होता है, length into breadth into height is equal to zero point five four. लंबाई गुणा चौड़ाई कितनी दे रखी है, एक दे रखी है, वन गुणा H is equal to zero point five four. तो एच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, zero point five four upon one, यानी कि जीरो पॉइंट फाइव फोर मीटर, यानी कितनी ऊंचाई तक चढ़ेगा, जीरो पॉइंट फाइव फोर मीटर की ऊंचाई तक चढ़ेगा। सिंपल है, एक का वॉल्यूम दूसरे के वॉल्यूम के बराबर रख दो। पहले का वॉल्यूम हमें दे रखा है 0.54 मीटर, दूसरे का जो आधार, आधार का मतलब होता है वर्ग मीटर में दे रखा है, यानी क्षेत्रफल दे रखा है, यानी कि लंबाई गुणा चौड़ाई की एक साथ वैल्यू दे रखी है वन, तो हम आयतन रख देते हैं। क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, लंबाई गुणा चौड़ाई एक साथ दे रखी है वन, तो ऊंचाई कितनी आती है पॉइंट फाइव फोर मीटर। तो प्यारे बच्चों देख लेते हैं कौन सा क्वेश्चन सही है हमारा। हमारा बी ऑप्शन, बी ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही है। कौन सा ऑप्शन सही है? बी ऑप्शन, बी ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही है, बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है फिफ्टी नाइन्थ, फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन है, पढ़ते हैं अगला। ये कह रहा है the radius of a wheel is 1.4 decimetre, how many time does it revolve during a journey of 0.66 kilometre. पहिए की त्रिज्या 1.4 डेसीमीटर है, 0.66 किलोमीटर चलने के लिए वो कितनी बार परिक्रमा करेगा? तो आप प्यारे बच्चों जब भी परिक्रमा करेगा तो हम निकालते हैं सरकमफ्रेंस। से एक सरकमफ्रेंस पहिए की होती है टू पाई आर, यानी कि टू पाई आर में, टू पाई आर में वो एक चक्कर लगाएगा, यानी कि टू पाई आर मीटर में वो कितने चक्कर लगाएगा, एक चक्कर लगाएगा। तो हम निकाल देते हैं कि इतने मीटर में वो कितने चक्कर लगाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले मीटर में बदलो, डेसीमीटर है तो हमारे पास रेडियस कितनी है, त्रिज्या है कितनी, 1.4 डेसीमीटर। डेसीमीटर को मीटर में बदलोगे तो 10 से डिवाइड करना पड़ेगा, तो यानी कि r is equal to 1.4 upon ten, यानी कि चौदह बटे सौ मीटर। अब क्या निकालो, सरकमफ्रेंस निकालो। सरकमफ्रेंस कितना होता है, टू पाई आर. तो उस टू पाई आर में कितने चक्कर लगाएगा, वो एक चक्कर लगाएगा। तो सरकमफ्रेंस निकालते हैं टू पाई आर, यानी कि टू इंटू बाईस बटे सात गुणा चौदह बटे हंड्रेड, सात दूनी चौदह, बाईस दूनी चवालीस दूनी अट्ठासी, यानी कि अट्ठासी बटे हंड्रेड। सरकमफ्रेंस कितनी आई प्यारे बच्चों, सरकमफ्रेंस यानी कि परिधि कितनी आई, अट्ठासी बटे हंड्रेड। इस अट्ठासी बटे हंड्रेड मीटर में आई, क्योंकि हमने मीटर में निकाला है। इस अट्ठासी बटे हंड्रेड में वो एक चक्कर निकालता है, तो 0.66 किलोमीटर को मीटर में बदलोगे प्यारे बच्चों, हजार से मल्टीप्लाई करो, यानी कि 660 मीटर, यानी कि 0.66 किलोमीटर का मतलब होता है 660 मीटर, यानी कि अट्ठासी बटे हंड्रेड में वो एक चक्कर लगा रहा है, तो 660 मीटर में वो कितने चक्कर लगाएगा, यही हमसे पूछा है प्यारे बच्चों। तो हम निकाल लेते हैं अट्ठासी बटे हंड्रेड मीटर में, अट्ठासी बटे हंड्रेड मीटर में वो कितने चक्कर लगा रहा है, एक चक्कर लगा रहा है, तो एक मीटर में कितने लगाएगा, एक बटे अट्ठासी बटे हंड्रेड, हंड्रेड ऊपर चला जाएगा, हंड्रेड बटे अट्ठासी, इतने चक्कर लगाएगा। और 660 मीटर में कितने चक्कर लगाएगा, मल्टीप्लाई कर दो तो hundred upon eighty eight into six six zero, ग्यारह से काट लो आठ बार जाएगा, ये कितनी बार जाएगा साठ, अब क्या काट लो, दो से काट लो, दो चौक आठ, ये कितनी बार जाएगा तीस, दो से काट लो, दो दूनी चार, ये कितनी बार जाएगा पंद्रह, और ये जाएगा फाइव जीरो, यानी पंद्रह पंजे पिछहत्तर, यानी कि साढ़े सात सौ चक्कर लगाएगा प्यारे बच्चों।
660 मीटर में कितने चक्कर लगाएगा प्यारे बच्चों? साढ़े छह सौ साठ मीटर में वो 700 चक्कर, 750 चक्कर लगाएगा। कितने चक्कर लगाएगा प्यारे बच्चों? साढ़े सात सौ चक्कर लगाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही है हमारा? हमारा ऑप्शन सही है सी ऑप्शन। कौन सा ऑप्शन सही है? सी ऑप्शन प्यारे बच्चों हमारा बिल्कुल सही है कि 0.66 किलोमीटर में वो कितने चक्कर लगाएगा प्यारे बच्चों? 0.66 किलोमीटर में वो साढ़े सात सौ चक्कर लगाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। अगला प्रश्न देख लेते हैं, 60 क्वेश्चंस। प्यारे बच्चों सॉल्व करना है, सिंपल है। कैसे सॉल्व करना है? सिंपली आप सबके क्या बना लो, बेस समान बना लो और चेक कर लो। देखो टू की पावर ये कितना है, वन अपॉइंट टू। सबको टू और थ्री और फाइव की पावर में बना लो प्यारे बच्चों। टू की पावर वन अपॉइंट टू है इंटू थ्री की पावर वन अपॉइंट थ्री। अब देखो फोर की पावर वन बाई फोर है तो टू में बना लेते हैं, टू, टू, टू क्या होगा, टू की power two into one upon four, दो एकम दो, दो दूनी चार, यानी टू की पावर वन बाई टू, यानी फोर की पावर वन बाई फोर को क्या लिख सकते हैं, टू की पावर वन बाई टू। अब ये दस है, दस को क्या लिख सकते हैं, दो गुणा पांच, दो गुणा पांच, पावर अलग अलग डिवाइड कर दो, दो गुणा पांच, पावर अलग अलग क्या कर दो, डिवाइड कर दो प्यारे बच्चों, तो कितना हो जाएगा, टू की power minus one upon five into पांच की power minus one upon five into पांच की पावर थ्री अपॉन फाइव। अब क्या करो, ये डिवाइड का चिन्ह है, गुणा में बदलने के लिए जो न्यूमरेटर है वो डिनोमिनेटर में, जो डिनोमिनेटर है वो न्यूमरेटर में, यानी अंश हर में चला जाएगा और हर अंश में चला जाएगा, उल्टा हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों नीचे वाला ऊपर लिख दो, तो क्या लिख सकते हो, चार की पावर माइनस थ्री बटे फाइव, यानी इसको क्या लिख सकते हैं, दो की पावर दो इंटू माइनस थ्री बटे फाइव, यानी दो की पावर माइनस छह बटे फाइव। तो इसको लिख सकते हैं इंटू दो की पावर माइनस छह बटे फाइव इंटू छह है, छह का मतलब दो गुणा तीन, छह का मतलब दो गुणा तीन, तो रख लेते हैं प्यारे बच्चों दो की power minus one upon three into three की power minus one upon three. ऊपर वाला चार की पावर माइनस दो बटे तीन, चार की को क्या लिख सकते हैं, दो की पावर दो, पावर आपस में मल्टीप्लाई होती है तो कितना होगा, ऊपर वाला नीचे आ जाएगा, टू की power minus four upon three और पांच की power minus seven upon five. अब देखो प्यारे बच्चों क्या हुआ, ये तीन की पावर वन अपॉन थ्री है, तीन की power minus one upon three है, बेस समान है। अगर जब बेस समान है तो पावर ऐड हो जाती है, one by three minus one by three कितना हो जाएगा, जीरो, यानी थ्री की पावर जीरो यानी कि वन। तो इसको कैंसिल आउट कर देते हैं, यानी वन को किसी से मल्टीप्लाई करो तो वन ही आ जाएगा प्यारे बच्चों, तो ये वन को किसी से मल्टीप्लाई करोगे तो वन ही आ जाएगा, ठीक है।
अब पांच में देखते हैं, ये है पांच की power minus one upon five, इसको जोड़ देते हैं प्यारे बच्चों, बेस समान है, नीचे वाले को जोड़ देते हैं, minus one upon five plus three upon five minus seven upon five. तो कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों, तीन में से एक गया दो और दो सात में से दो गया यानी कि पांच, यानी ये होगा माइनस के पांच बटे पांच, यानी कि कितना होगा माइनस के वन, यानी पांच की पावर माइनस वन, पांच की पावर माइनस वन ऊपर जाएगी तो कितना बना देगी, पांच बना देगी, कितना बना देगी, पांच बना देगी प्यारे बच्चों, कितना बना देगी, पांच। तो हम लिख सकते हैं पांच को सबको सॉल्व कर दिया, ऊपर जाके क्या बन गया, वो पांच बन गया। तीन की पावर वन अपॉन थ्री और तीन की power minus one upon three कितना बन गया, वन बन गया, और पांच की पावर माइनस वन ऊपर जाके कितना बन गया, पांच बन गया, यानी तीन और पांच हमारे आपके सॉल्व हो गए। कितना बना दिए वो उसने, उसने बना दिए प्यारे बच्चों, यहाँ लिख देता हूँ वन गुणा फाइव बना दिए। अब हम दो को सॉल्व करते हैं, दो की पावर सारी देख लेते हैं, ऊपर वाली क्या होंगी सब प्लस होंगी और नीचे वाली क्या होंगी सब माइनस होंगी। तो देख लेते हैं दो की पावर वन अपॉन टू है प्लस वन अपॉन टू है, ऊपर वाली सब जोड़ो, माइनस छह बटे पांच है, माइनस वन अपॉन थ्री है, नीचे वाली घटाओ माइनस है तो प्लस हो जाएगी, प्लस वन अपॉन फाइव है, ये कितना हो जाएगा, ये प्लस फोर अपॉन थ्री है। आप प्यारे बच्चों इसको सॉल्व कर लेते हैं, दो की पावर को सॉल्व कर लेते हैं, तो आपका एलसीएम कितना आएगा, पांच तीन पंद्रह दूनी तीस, तीस आपका एलसीएम आ जाएगा प्यारे बच्चों, तीस एलसीएम आएगा। तो यहाँ पर कितना आएगा, यहाँ पर आएगा पंद्रह प्लस यहाँ पर भी कितना आएगा पंद्रह, पांच छक्का तीस, यहाँ पर कितना आएगा थर्टी सिक्स, यहाँ पर कितना आएगा दस, पांच छक्का तीस, छह आएगा प्लस चालीस आएगा। देखो कितना पंद्रह पंद्रह तीस, तीस और चालीस सत्तर, सत्तर में से दस घटाओ साठ, साठ में से अगर आप छत्तीस घटाओगे तो साठ, साठ प्लस छः छियासठ, और छियासठ में से छत्तीस घटाओगे तो तीस, यानी कि तीस बटे तीस, यानी कितना आंसर आएगा वन, यानी कि कितना आएगा टू की पावर वन, टू की पावर वन कितना हुआ टू हो गया प्यारे बच्चों, यानी टू की पावर वन कितना हो गया टू हो गया। तो ऊपर कितना बच जाएगा one into five, one into five into two, तो कितना आ जाएगा one into five into two, कितना आएगा प्यारे बच्चों दस। तो आंसर कितना आएगा प्यारे बच्चों दस हमारा क्या आएगा बिल्कुल सही ऑप्शन होगा, दस ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही होगा। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही है, हमारा ए ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही है। कुछ भी नहीं करना था प्यारे बच्चों, सबके बेस समान बना लेते, बेस समान बना लेते हैं। हमारे दो तीन पांच प्राइम नंबर है तो उसमें सारी संख्याओं को बना लेना था। फिर बेस समान होते हैं तो मल्टीप्लाई में पावर ऐड हो जाती है और डिवाइड में पावर क्या हो जाती है घट जाती है। प्यारे बच्चों इतनी बात हमें याद रखनी थी। साढ़े पाँच की पावर को एक साथ ले लिया, तीन की पावर को एक साथ ले लिया, दो की पावर को एक साथ ले लिया, सॉल्व करा और हमारा आंसर कितना आया दस हमारा क्या आ गया आंसर आ गया दस हमारा क्या आ गया प्यारे बच्चों आंसर आया। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है सिक्सटी वन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन प्यारे बच्चों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के लिए।
अगला क्वेश्चन ये रहा, पहले 62 कर लेते हैं, ये कर लेते हैं प्यारे बच्चों, और 61 क्वेश्चंस को कर लेते हैं। ये क्वेश्चन 61 क्वेश्चन करते हैं, सॉल्व करना है प्यारे बच्चों। 6 की power n plus three minus thirty two into six की power n plus one upon six की power n plus two minus two into six की पावर एन प्लस वन। ऐसे क्वेश्चन में क्या करो आप, जिसकी सबसे कम पावर है उसको कॉमन ले लो, सबसे कम पावर है क्या ले लो, कॉमन ले लो प्यारे बच्चों। तो हमारे पास क्या है, 6 की power n plus three minus thirty two into six की power n plus one upon six की power n plus two minus two into six की पावर एन प्लस वन। अब क्या करो, इसमें एन प्लस थ्री बड़ा है, एन प्लस वन कम है, तो सिक्स की पावर एन प्लस वन क्या ले लो प्यारे बच्चों, कॉमन ले लो। अब यहां क्या बचेगा, यहां क्या बचेगा, जब भी आपको पता नहीं होता कि अंदर क्या बचेगा, आप जिसको कॉमन लिया उसको डिवाइड करके देख लो। तो देखो एन प्लस थ्री अंदर है, बाहर एन प्लस वन है, तो आप डिवाइड करके देख लो, n plus three upon six की पावर एन प्लस वन, बेस समान है, पावर ऊपर प्लस है तो नेगेटिव में चली जाएगी, सिक्स की power n plus three minus n minus one, n से एन कटा, तीन में से एक गया दो, यानी छह का स्क्वायर कितना बचा थर्टी सिक्स। तो अंदर क्या बचा थर्टी सिक्स माइनस थर्टी टू, इसको डिवाइड करोगे तो वन ही आ जाएगा प्यारे बच्चों, कितना आ जाएगा वन आ जाएगा। अपॉन यहां से भी क्या ले लो, सिक्स की power n plus one common ले लो, तो अंदर क्या बचेगा, एन प्लस टू को सिक्स की पावर एन प्लस टू को सिक्स की पावर एन प्लस वन से डिवाइड करेंगे तो एन से एन कटेगा, दो में से एक गया एक, यानी कि क्या बचेगा छह, यानी कि छह माइनस दो, इससे ये कैंसिल हो गया, छत्तीस में से बत्तीस गया प्यारे बच्चों चार, छह में से दो गया चार, चार से चार काटोगे तो कितना आंसर आएगा, एक आंसर आएगा, यानी कि डी ऑप्शन प्यारे बच्चों हमारा बिल्कुल सही होगा। कौन सा ऑप्शन सही होगा, डी ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही होगा। सिंपल है, जब भी ऐसा आए आप क्या करो, सबसे कम पावर क्या ले लो, कॉमन ले लो, और अंदर क्या बचेगा इसको निकालने का तरीका क्या है, जो भी कॉमन लिया है उसको नंबरों से क्या कर दो, डिवाइड कर दो, आप बड़ी आसानी से बता पाएंगे कि अंदर क्या बचा है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, 62 क्वेश्चन। आप प्यारे बच्चों 62 क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है 62। हमेशा ध्यान रखो पावर आपस में क्या होती है, मल्टीप्लाई होती है। तो हमें ये दे रखा है, पहले रूट थ्री है, फिर रूट फोर है, फिर एक्स स्क्वायर है इज इक्वल टू एक्स की पावर के है। तो देखो एक्स स्क्वायर, उसके बाद पावर कितनी है वन अपॉन फोर है, फिर पावर कितनी है वन अपॉन थ्री है इज इक्वल टू एक्स की पावर के। अब दो से काटोगे पावर आपस में मल्टीप्लाई, दो एकम दो, दो दूनी चार, तीन दूनी छह, यानी एक्स की power one upon six is equal to x की पावर कितनी आएगी के। तो मुझे बताओ बेस समान है पावर इक्वल हो जाएंगी, के की वैल्यू कितनी आ जाएगी वन अपॉन सिक्स। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, के की वैल्यू कितनी हो जाएगी one upon six. One upon two को वन अपॉन फोर से डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा प्यारे बच्चों वन अपॉन टू, और one upon three into one upon two कितना आएगा one upon six is equal x की power one upon six is equal to x की पावर के। तो बेस समान है तो पावर इक्वलाइज हो जाएंगी, तो कितना हो जाएगा के की वैल्यू कितनी आ जाएगी वन अपॉन सिक्स। तो कौन सा ऑप्शन सही है, ए ऑप्शन प्यारे बच्चों हमारा बिल्कुल सही है। और प्यारे बच्चों अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 63। ये कह रहा है शेषफल ज्ञात कीजिए, फाइंड द रिमाइंडर। वह इसको इससे डिवाइड किया है तो शेषफल ज्ञात करना है रिमाइंडर। अगर प्यारे बच्चों ध्यान रखो शेषफल ज्ञात करने के लिए देख, अगर वो पूरा पूरा कट गया तो रिमाइंडर कितना बचता है जीरो बचता है, अगर पूरा पूरा डिवाइड हो गया तो। इधर देखो अगर आप देखोगे sixty four x cube, sixty four x cube plus twenty seven y cube, इसको क्या लिख सकते हैं फोर एक्स का क्यूब प्लस थ्री वाई का क्यूब। ये a cube plus b cube का फॉर्मूला बना जो कितना होता है प्यारे बच्चों a plus b four x plus three y और ए स्क्वायर यानी four x square plus b square यानी three y square minus a b four x into three y. अब इसको डिवाइड करना है किससे, four x plus three y से। अगर आप ध्यान से देखो ये पूरा कैंसिल हो गया, अगर ये पूरा कैंसिल हो गया तो रिमाइंडर कितना बचेगा, रिमाइंडर बिल्कुल जीरो बचेगा प्यारे बच्चों। कितना बचेगा रिमाइंडर, जीरो बचेगा प्यारे बच्चों। पूरा पूरा कैंसिल आउट हो गया ना, जब पूरा पूरा कैंसिल आउट होगा तो रिमाइंडर कितना होगा जीरो बचेगा। तो हमारा आंसर कौन सा होगा, ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। रिमाइंडर कितना बचेगा प्यारे बच्चों, जीरो बचेगा। और प्यारे बच्चों अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, सिक्सटी फोर्थ क्वेश्चन। आपसे कह रहा है प्यारे बच्चों एबीसीडी एक पैरेललोग्राम है, एक पैरेललोग्राम है नहीं कि समांतर चतुर्भुज है, तो बना लेते हैं।
ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है, समांतर चतुर्भुज D A B, D A B ये कितना दे रखा है प्यारे बच्चों, ये दे रखा है 75 डिग्री। आगे कह रहा है डी बी सी, यानी कि डी बी सी, यानी ये एंगल कितना दे रखा है प्यारे बच्चों, ये दे रखा है 60 डिग्री। आपसे पूछा है सी डी बी, यानी कि ये एंगल पूछ रखा है। तो पैरेललोग्राम है, आप जानते हैं पैरेललोग्राम में अपोजिट एंगल कितने होते हैं, बराबर होते हैं। तो अगर ये 75 है तो ये भी क्या होगा, 75। तो ये ट्रायंगल देख लो, triangle B D C, in triangle, in triangle B D C, तीनों ट्रायंगल में तीनों एंगल का सम कितना होता है प्यारे बच्चों, 180 डिग्री। तो ये दोनों कितने हैं, 60 और 60, 120, 135 डिग्री है। ये दोनों कितने हैं, 135 डिग्री हैं। तो 180 में से 135 डिग्री घटा दोगे, 180 में से 135 डिग्री घटा दोगे तो कितना बचेगा, 10 में से 5 गया 5, और 5, 10 में से 5 गया 5, और 7 में से 3 गया 4, यानी कि 45 डिग्री। तो ये एंगल कितना आ जाएगा प्यारे बच्चों, 45 डिग्री, यानी कि सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। ठीक है प्यारे, प्रॉपर्टीज पता होनी चाहिए, अगर प्रॉपर्टीज पता है तो आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं, और अगर प्रॉपर्टीज नहीं पता है तो आप नहीं कर पाएंगे। ठीक है प्यारे बच्चों, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारी स्क्रीन पर ये रहा। अगला प्रश्न बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। ठीक है, ये कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, कौन सा खोलेंगे। तो प्यारे बच्चों यही पहला वाला ही असत्य है। माइनस चार बटे पांच में अगर जीरो बचेगा तो कभी चार बटे पांच नहीं आएगा, तो ये क्या है, असत्य है। तो ए ऑप्शन हमारा दिख रहा है, सामने से दिख रहा है, बाकी को चेक करने की कोई भी जरूरत नहीं है कि ए ऑप्शन प्यारे बच्चों क्या है, गलत है। तो प्यारे बच्चों मैंने आपको इस मॉडल पेपर में 31 क्वेश्चन से लेकर 65 क्वेश्चन तक बताए, आपको समझ में आए होंगे। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन बताए मैंने, बड़े ही आराम से धीरे धीरे हर कंसेप्ट को बताने का प्रयास किया है। आशा करता हूँ ये आपको समझ में आएगा। किसी नेक्स्ट वीडियो में फिर से मॉडल पेपर के साथ आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।
Hello students, welcome to all rounder BSS. All rounder BSS के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। तो बच्चों सॉल्व करते हैं इस मॉडल पेपर को, जिसमें साइंस का क्वेश्चन जो है इस क्वेश्चन नंबर 66 से स्टार्ट है। इसमें पहला क्वेश्चन जो है हमारे पास वो कह रहा है the non metal used in the purple coloured solution applied on wounds as antiseptic is, यानी कि एंटीसेप्टिक के रूप में घावों पर लगाए जाने वाले बैंगनी रंग के घोल में प्रयुक्त अधातु है। ठीक है, ये बैंगनी कलर का होता है और ये घाव वगैरह के ऊपर लगाया जाता है। तो ये कौन सी अधातु या नॉन मेटल है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा? आयोडीन। आयोडीन इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन है थोड़ा फिजिक्स का, अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा हाई लेवल का भी क्वेश्चन हम इसको कह सकते हैं। ठीक है, लेकिन लेंस आपके क्योंकि सिलेबस में है थोड़ा बहुत, तो इसको आंसर देना पड़ेगा आपको। और सेवन्थ में आपके आ, मिरर भी थे। तो दोनों का मिक्सिंग कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा जो है, इनमें से कौन जो होगा जो वर्चुअल और मैग्नीफाइड इमेज बनाएगा। अब देखो वर्चुअल होगा मतलब कैसा होगा, इरेक्ट होगा यानी कि सीधा होगा। जब भी वर्चुअल वर्ड आए, आभासी वर्ड आए, ठीक है, तो जो इमेज बनेगी वो कैसी बनेगी, सीधी बनेगी। कैसी बनेगी, सीधी, सीधी, ठीक है, बड़ी की मात्रा, इरेक्ट बनेगी और उसके साथ में मैग्नीफाइड। तो ऐसा कब होता है, मैग्नीफाइड मतलब बड़ी ऑब्जेक्ट से, तो ऐसा दो ही केस में होता है। एक तो कॉन्वेक्स लेंस में होता है जब F1 और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में ऑब्जेक्ट रखते हैं ना, तो रे पैरेलल आती है और इस फोकस F2 से जो है क्या हो जाती है, पास हो जाती है, और जो O से जाती है वो सीधी सीधी चली जाती है। तो आगे जाके मिल नहीं पाती है तो dot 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 होकर पीछे जाकर मिलती है, जहां मिलती है वहां इमेज बड़ी बनती है, और क्योंकि रियल में रेज नहीं मिल रही है तो वर्चुअल रेज है, तो ये कैसा हो गया, इमेजनरी हो गया, वर्चुअल हो गया और मैग्नीफाइड बड़ा भी हो गया। तो कॉन्वेक्स लेंस में भी होता है, और एक कंडीशन आती है कॉनकेव मिरर में भी, उसमें भी F1 और P के बीच में, फोकस और पोल के बीच में कॉनकेव मिरर के अंदर भी ये कंडीशन बनती है। बाकी वर्चुअल बनती है कॉन्वेक्स मिरर के अंदर, लेकिन वो कैसी होती है, साइज में छोटी होती है। तो यहाँ पर ये पोल जो है और F1 के बीच में अगर हम ऑब्जेक्ट रखते हैं तो जो पैरेलल आती है वो फोकस की, जो पैरेलल आएगी वो फोकस में से रिफ्लेक्ट होकर चली जाएगी, और जो सी के सीध में, जो सी की सीध में आएगी वो सी की सीध में चली जाएगी। तो यहाँ पर मिल नहीं पाती है तो आगे dot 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 होके मिलती है, तो यहाँ पर क्या बनती है, इरेक्ट एनलार्ज्ड इमेज बनती है, वास्तविक और आकार में बड़ी, सॉरी इरेक्ट वास्तविक नहीं है, आभासी है ये, वास्त और बिंब से बड़ा बनता है प्रतिबिंब, इमेज जो है ग्रेटर देन होती है ऑब्जेक्ट से। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, both concave mirror and convex lens, यानी कि सी, अवतल दर्पण, ठीक है, यानी ये वाला अवतल दर्पण हो गया और उत्तल लेंस, दोनों के द्वारा जो है ये बन सकता है। अगला डिस्कस करते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है, a person is suffering from a disease name goitre. अब गोइटर या गलगंड का नाम जब भी आ जाए तो सीधा सा नाम है, क्या है उसका नाम, आयोडीन। क्या नाम बेटा, आयोडीन। आयोडीन जो है उसकी कमी से क्या होता है कि जो गोइटर होता है वो बन जाता है। क्यों? क्योंकि थायराइड ग्लैंड जो होती है उसको आयोडीन चाहिए, वरना वो क्या हो जाती है, फूल जाती है, ठीक है, तो वो गोइटर बन जाती है, गलगंड बन जाती है और घेंगा भी कहते हैं इसको। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, थायराइड ग्लैंड, जिसको हम थायराइड ग्रंथि भी कहते हैं।
अगला क्वेश्चन है question number 69, which of the following nutrients are present in milk. ऐसे कौन से न्यूट्रिएंट है जो मिल्क के अंदर प्रेजेंट है। अब हमें देखो साफ साफ कॉमन सेंस लगाओ थोड़ा सा कि मिल्क के अंदर आयरन तो होता ही नहीं है, सीधी बात है, और विटामिन सी भी ज़्यादा मात्रा में उसके अंदर प्रेजेंट होता नहीं है, क्योंकि ज़्यादा विटामिन सी होने पर चीज़ें जो है काफ़ी खट्टी हो जाती है, ठीक है। तो इसमें कैल्शियम इसके अंदर दिखा नहीं रहा है और हमें साफ साफ पता है मिल्क के अंदर कैल्शियम होता है। तो यहाँ पर ये जो डी है कैल्शियम वाला, प्रोटीन, कैल्शियम और विटामिन डी, ये हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है which of the following commonly used fuel has maximum calorific value. निम्नलिखित में से किस सामान्य ईंधन का अधिकतम कैलोरी मान होता है, ठीक है, कैलोरीफिक वैल्यू ज्यादा किसकी होगी। क्वेश्चन नंबर 70। अब इसमें देखो जो एलपीजी है, रसोई गैस बोल दो या फिर इसको हम द्रवित पेट्रोलियम गैस भी बोलते हैं, ठीक है, संपीड़ित प्राकृतिक गैस है ये, डीजल पेट्रोल सही है। अब इसके अंदर जो एलपीजी होता है इसकी कैलोरीफिक वैल्यू होती है बेटा पचपन हजार कैलोरीफिक वैल्यू होती है एलपीजी की। कैलोरीफिक वैल्यू होती है किलो जूल, मतलब कितने जूल एनर्जी हो गई, कितने किलोग्राम में कितना किलो जूल एनर्जी रिलीज हो रही है, ये एलपीजी की हो गई। उसके बाद में आपसे क्या पूछ रहा है, सीएनजी की, तो सीएनजी की कितनी हो गई, पचास हजार किलो जूल पर केजी। उसके बाद में अगला क्या है, डीजल है, तो डीजल की होती है पैंतालीस हजार किलो जूल पर केजी। और उसके बाद में आपके है पेट्रोल, पेट्रोल के भी यही लगभग पैंतालीस हजार किलो जूल पर केजी के आसपास कैलोरीफिक वैल्यू होती है। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है एलपीजी की है, और एलपीजी से भी सब ज़्यादा अगर किसी की पूछी जाए कि एलपीजी से भी ज़्यादा किसकी है, तो यहाँ सबसे ज़्यादा होती है हाइड्रोजन की। किसकी होती है बेटा, हाइड्रोजन की, वो होती है एक लाख पचास हजार किलो जूल पर केजी कैलोरीफिक वैल्यू, ठीक है। इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर ये 70 रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 71। क्वेश्चन नंबर 71 में हमसे क्या पूछ रहा है कि which of one, which one of the following is not a product of petroleum. कौन सा इसमें पेट्रोलियम का प्रोडक्ट नहीं है। तो बिटुमन है, पैराफिन वैक्स है, केरोसिन है, लेकिन सीएनजी ये तो किससे बनती है, मैथेन से बनती है, जिसको गोबर गैस, बायोगैस ये सब कहते हैं हम या नहीं कहते। गोबर गैस कह दो, बायोगैस कह दो, और भी कई सारे इसके नाम हैं। मार्स गैस क्योंकि दलदली इलाके में पाई जाती है, ठीक है।
सो, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सीएनजी। सीएनजी जो है आपके पेट्रोलियम का प्रोडक्ट नहीं है। पेट्रोलियम का डिस्टिलेशन या आसवन करने पर हमें अलग अलग प्रोडक्ट्स मिलते हैं, उसमें सीएनजी इसमें से बिल्कुल नहीं है। अगला क्वेश्चन 72 है कि red data book contains a record of. Red data book में किस चीज का रिकॉर्ड जो है होता है? तो ज्यादातर लोग ये सोचते हैं कि जो बिल्कुल समाप्त हो चुकी है प्रजातियां उनका जो है इसके अंदर होता है, तो विलुप्त प्रजातियां जो है इसका नहीं आंसर होगा। इसका करेक्ट है जो अभी संकटग्रस्त है ये प्रजातियां हैं उनका जो नाम है वो किसके अंदर लिखा जाता है? रेड डाटा बुक में। ठीक है, संकटग्रस्त प्रजातियां या फिर एंडेंजर्ड, जो मतलब अभी डेंजर मतलब खत्म होने की कगार पर हो। ठीक है, अगला है Sarika took distil water. Distil water यानी कि अशुद्ध जल जिसके अंदर प्योर आपका क्या हो, सिर्फ एच टू ओ ही हो। ठीक है, क्या प्रेजेंट हो बेटा? सिर्फ एच टू ओ प्रेजेंट हो लिक्विड स्टेट में और उसके पास कोई नहीं हो, सिर्फ एच टू ओ। अब ये जो एच टू ओ अगर सिर्फ उसके अंदर प्रेजेंट है, कोई उसके अंदर सॉल्ट वगैरह नहीं है, तो सीधी सी बात है कि वो विद्युत का सुचालक नहीं होगा, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी नहीं होगा। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बेटा? सुचालक होगा, कुचालक होगा? ठीक है, एक और, एक तो यहाँ पे लिखा है बैड कंडक्टर और दूसरा यहाँ पर क्या लिखा हुआ बेटा? इंसुलेटर। तो बैड कंडक्टर थोड़ा बहुत कंडक्ट कर सकता है बैड तरीके से, लेकिन इंसुलेटर तो बिल्कुल भी कंडक्ट नहीं करेगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। ये एक विहिंसात्मक की जगह हम क्या लिख सकते हैं? पूर्ण कुचालक है। अगला नेक्स्ट है question number 74, which one of the following is used as preservative. मतलब खाने वगैरह की चीजों के अंदर इसको डाला जाता है ताकि खाना जो है खराब ना हो। तो क्या है इसका करेक्ट आंसर? Sodium benzoate. क्या है बेटा? ए, सोडियम बेंजोएट को डाला जाता है as a food preservative chemicals, जो कि क्या करता है, खाने को खराब होने से बचाता है। अचार वगैरह के अंदर भी ये डाला जाता है। अगला है the vaccine for small pox was discovered by. चेचक के लिए टीके जो है, टीका जो था उसकी खोज किसके द्वारा जो की गई थी वो आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 75, इसमें ये ऑप्शन है रॉबर्ट कॉच, बी है एडवर्ड जेनर, सी है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, डी है Ronald Ross. A B C D क्या होगा? एडवर्ड जेनर, ये हमारा क्या है, करेक्ट आंसर है। एडवर्ड जेनर ने स्मॉल पॉक्स की खोज की थी, वैक्सीन की। दरअसल उन्होंने क्या किया था कि उन्होंने देखा जिनको काउ पॉक्स हो रखा है, ठीक है, जो गाय का दूध वगैरह निकालते हैं ना, तो उनको जिनको काउ पॉक्स हो रखा है उनको ये स्मॉल पॉक्स जैसी महामारी उस समय जो चल रही थी, जैसे अभी कोरोना बीच में आया था ना, तो वैसे ही जो है ये बहुत बड़ी महामारी आई थी स्मॉल पॉक्स की। तो उन्होंने देखा जिनको काउ पॉक्स हो रखा है ना उनको स्मॉल पॉक्स हो ही नहीं रहा है।
ठीक है, तो उन्होंने क्या किया, काउपॉक्स वाले जो ब्लड के सैंपल को किसी दूसरे के बॉडी अपने कोई पेशेंट वगैरह था उसकी बॉडी में क्या कर दिया, इंजेक्ट कर दिया। फिर उसके बाद में उसको मरीजों के पास में लेके गया जिसको स्मॉल पॉक्स हो रखा है, तो उसने देखा उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। क्यों? क्योंकि उसकी बॉडी ने क्या कर लिया, क्योंकि काउपॉक्स और स्मॉल पॉक्स जो है काफ़ी जो है उनकी बॉडी स्ट्रक्चर सेम है, तो जो काउपॉक्स से लड़ सक चुकी है बॉडी वो स्मॉल पॉक्स से भी आसानी से क्या कर सकती है, लड़ सकती है। यही कंसेप्ट होता है वैक्सीनेशन का या फिर टीके का। पुराने समय में भारत में भी और चाइना में भी ये प्रैक्टिस हुआ करती थी वैक्सीनेशन की। जैसे किसी को कोई बीमारी हो रखी है तो उसकी स्किन से थोड़ा बहुत यूँ रगड़ के उसकी बॉडी पे भी रगड़ा जाता था, ताकि उसके बॉडी में अगर वो बैक्टीरिया वगैरह एंटर हो जाएंगे तो उससे लड़ने के लिए पहले से कैपेसिटी आ जाएगी उससे। ठीक है, मतलब ये एक तरह की ट्रेनिंग होती है। जैसे फौजियों को पहले ट्रेनिंग दे दी ताकि फ्यूचर में कोई आ जाए फौज वगैरह तो उससे लड़ सके। ठीक है, तो बॉडी की इम्यूनिटी जो है ग्रो करने के लिए सब किया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा 75 का बी, एडवर्ड जेनर। ये कब की गई थी वो नहीं पूछा जाता है, लेकिन फिर भी आप आइडिया लगा सकते हो कि 1796 के आसपास की बात है ये। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 76 है कि भाई सबसे लंबा स्नेक वर्ल्ड का कौन सा है, तो वो है रेटिकुलेटेड पाइथन्स। क्या नाम है? रेटिकुलेटेड पाइथन्स, जिसको हम जालीदार अजगर कहते हैं। और रेटिकुलेटेड क्यों कहते हैं? क्योंकि जैसे ये सांप वगैरह होता है ना, इनके यहाँ पर यूं ऐसे ऐसे यूं निशान वगैरह जो है यहाँ पर पाए जाते हैं, यूं ऐसे जाली टाइप जो है ऊपर स्ट्रक्चर रहती है, तो इनको कहते हैं रेटिकुलेटेड। अगला क्वेश्चन नंबर 77, यीस्ट जो है क्या प्रोड्यूस करने के लिए काम आता है? दही, नमक, शुगर या फिर अल्कोहल? तो ये शराब बनाने के लिए काम आता है। एथेनॉल जो है प्रोड्यूस होता है बाई प्रोडक्ट। ये जब ग्लूकोज को ब्रेक डाउन करते हैं ना, कोई भी ग्लूकोज वगैरह, तो उसमें एथेनॉल भी साथ में रिलीज होता है और साथ ही साथ आपके कार्बन डाइऑक्साइड भी रिलीज होती है। कार्बन डाइऑक्साइड तो निकाल दी जाती है, उसके बाद में जो है शराब जो है बन जाती है। इसके बनाने के लिए, अल्कोहल बनाने के लिए, जिसका नाम एथेनॉल भी है, उसके लिए यीस्ट यानी कि खमीर का उपयोग किया जाता है। ठीक है, अब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में, वायु की अनुपस्थिति में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 78, माइटोकॉन्ड्रिया। देखो माइटोकॉन्ड्रिया का क्या काम होता है? एनर्जी प्रोड्यूस करना, एटीपी प्रोड्यूस करना। तो उसी तरह से राइबोसोम का क्या काम है? प्रोटीन प्रोड्यूस करना। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बी। बी इसका करेक्ट आंसर है। Next question number 79, which among the following is not a single flower but a group of flowers. इनमें से कौन सा जो है सिंगल फ्लावर नहीं है, फ्लावर्स का क्या है? ग्रुप है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सनफ्लावर। सनफ्लावर जो है बहुत सारे फ्लावर्स का एक साथ जो है ग्रुप रहता है यूं, वो काफी बड़ा सा इसके अंदर पॉलिन ग्रेन्स वगैरह साइड में रहते हैं और सारे फूल आपस में मिलकर एक सिंगल फूल बना देते हैं ऊपर की तरफ, टॉप की तरफ। तो उसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए, सूरजमुखी।
The function of saliva is to, लार का क्या कार्य है? हमारे मुख में जो लार होती है, फिर जो सलाइवा होता है, उसका क्या फंक्शन है, उसका क्या काम है? उसका काम है जो पॉलीसेकेराइड्स होते हैं उसको मोनो और डाइसेकेराइड्स में कन्वर्ट करना। जैसे कि स्टार्च वगैरह होते हैं ना, उसको सिंपल शुगर में कन्वर्ट करने का काम कौन करता है? सलाइवा करता है। तो हमारे मुंह के अंदर जो डाइजेशन प्रोसेस है वो माउथ से ही स्टार्ट हो जाता है। डाइजेशन का मीनिंग क्या है? डाइजेशन का मतलब है कि कॉम्प्लेक्स कंपाउंड को सिंपल स्मॉलर कंपाउंड्स में ब्रेक डाउन करना। ब्रेक डाउन मतलब मैकेनिकल डाइजेशन की बात नहीं कर रहा हूँ कि चूर दिया तो हाथ से हमने चूर के खाली तो डाइजेशन हो गया, नहीं, उसके केमिकल्स अगर ब्रेक डाउन हो रहे हैं तो ही वो डाइजेशन कहलाता है। तो ये जो सलाइवा ऐड होता है वो क्या करता है, स्टार्च को शुगर्स में कन्वर्ट करता है, तभी जो है खाते हैं ना, तो जैसे सलाइवा ऐड होता रहता है वो और टेस्टी लगने लगती है हमको, इसलिए कहते हैं ना चबा चबा कर खाओ। और आगे डाइजेशन में भी आसान रहता है। तो केमिकल प्रोसेस है, ऐसा नहीं कि स्मॉल इंटेस्ट जाए अंदर जाकर सारा काम कर देगी। कुछ तो मुंह, अगर मुंह में ज़्यादा समय दोगे तो पेट में कम समय लगेगा, मुंह में कम समय दोगे तो पेट में पचने में ज़्यादा समय लगेगा, ठीक है। फिर कहीं ना कहीं समय तो उतना लगना ही है, समझ जाओ अब। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बेटा? स्टार्च को शर्करा में बदलने का काम कौन करता है? सलाइवा करता है। सलाइवा में क्या होता है? सैलिवरी एमिलेज होता है। अगला है कि जो प्लांट्स वगैरह होते हैं उनमें जो बड़े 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 प्लांट्स होते हैं, बड़े बड़े ट्रीज होते हैं, तो उनमें क्या नीचे मोटर वगैरह लगी होती है पानी ऊपर तक पहुंचाने के लिए। छोटे प्लांट्स में चलो ऑस्मोसिस और डिफ्यूजन के थ्रू जो है पानी चला गया। जो कई जंगलों में बड़े बड़े प्लांट्स होते हैं उनमें वाटर कैसे ट्रांसपोर्ट होता है, तो ऊपर से वाटर रिलीज होता रहता है, नीचे से वाटर जो है सक्शन के कारण, प्रेस सक्शन के कारण जो है क्या होता है, चलता रहता है। आपने देखा होगा इस संसार में कोई चीज़ वैक्यूम नहीं रह सकती, निर्वात नहीं रह सकती, खाली नहीं रह सकती, ठीक है। जैसे आपने सर्दियों में नहा रहे होते ना, तो बाल्टी का डब्बा जो है उसको जो है नहाऊं नहीं नहाऊं, पहले ऐसे डब्बा ही उल्टा रखते हो, फिर डब्बा रखते हो, फिर डब्बा सीधा सीधा ले जाते हो पानी के अंदर बाल्टी, फिर वो डब्बे के अंदर पानी जाता ही नहीं है, पानी ऊपर साइड से आता रहता है, वो और जाते जाओगे और उस साइड में जाएगा। लेकिन क्यों? क्योंकि अंदर जो एयर भरी हुई है ना वो बाहर नहीं निकाली, तो एयर को जब तक बाहर जाने का रास्ता नहीं मिलेगा पानी नहीं जाएगा अंदर। और जैसे ही आप हल्का सा यूं टेढ़ा करते हो तो आवाज आती है डुबलुक, है ना। तो यहाँ से जैसी एयर निकली, जितनी एयर निकली उतना पानी उसके अंदर क्या हो जाएगा, एंटर हो जाएगा, है ना। ऑब्जर्वेशन की है सबने। तो वही होता है कि पानी भी अब जैसे ही वो एयर निकली ना उसकी जगह वाटर आएगा, तो उसी तरह से प्लांट्स क्या करते हैं, अब स्टोमेटा के थ्रू आपके जो रंध्र होते हैं छोटे छोटे पेड़ की पत्तियों में, उसके थ्रू पानी को छोड़ते रहते हैं। और पानी को छोड़ दिया तो उसकी जगह पर नीचे से कुछ ना कुछ तो उस जगह पर आएगा ही, तो उसकी जगह पर क्या आता है, पानी। तो कंटिन्यूसली पानी छोड़ता रहता है और नीचे से पानी अपने आप इस प्रोसेस के थ्रू खिंचता रहता है। उसको हम क्या कहते हैं, वाष्पोत्सर्जन या ट्रांसपीरेशन भी कहते हैं।
तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी, ट्रांसपीरेशन। अगला है क्वेश्चन नंबर 82, which of the following is the reproducing part of ginger. Ginger यानी कि अदरक जो है वो एक से दूसरे में जो है किस तरह से रिप्रोड्यूस हो पाती है। तो एक प्लांट्स का होता है वेजिटेटिव पार्ट, एक होता है रिप्रोडक्टिव पार्ट। रिप्रोडक्टिव पार्ट जैसे कि फ्लावर्स वगैरह। वेजिटेटिव पार्ट्स क्या होते हैं, जिसके अंदर क्या होता है कि कोई जड़ों से जो है आगे बढ़ रहा होता है, कोई पत्तियों से ब्रायोफेलम वगैरह वो पत्तियों से आगे फैल रहा होता है। लेकिन जिंजर जो है वो अपनी स्टेम के थ्रू जो है आगे से आगे बढ़ती है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? स्टेम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? स्टेम यानी कि तना। अदरक जो है उसका प्रजनन भाग होता है। अब क्वेश्चन नंबर 83, क्वेश्चन नंबर 83 क्या है? Block of wood is lying at rest on table, what can be said about the forces acting on it. एक टेबल पर लकड़ी का एक ब्लॉक आराम से, ब्लॉक या फिर टुकड़ा या गुटका भी कह सकते हैं, आराम से पड़ा हुआ है, उस पर कार्य करने वाले बल के बारे में क्या कहा जा सकता है? Let us suppose this is a block present on table and this is gravitational force and this is normal force applied on it. कोई भी चीज पड़ी रहती है उसके ऊपर जो है क्या करता है, ऊपर से जो है अभिलंब बल लगता है, नीचे गुरुत्वाकर्षण बल लगता है, इधर जो है अप्लाइड फोर्स लगेगा इस तरह से, या इधर गुरुत्वाकर्षण ये घर्षण बल लगेगा, सब चीजें जो है लगती है। लेकिन अगर वो स्टेशनरी है ना, मतलब इसके ऊपर लगने वाले सारे बल कैसे हैं, बैलेंस्ड है। अगर बैलेंस नहीं होते, कोई भी एक ब-, बल ज्यादा होता तो ऊपर जाता है या नीचे जाता है, आगे जाता है या पीछे जाता, तो सारे बल बराबर होते हैं ना, तभी जो है वो आराम से पड़ा हुआ है, रेस्ट की स्थिति में है। तो इसमें पूछा है कि इसके ऊपर कौन सा फर्स्ट बल लग रहा है, कि सिर्फ गुरुत्वाकर्षण बल लग रहा है, गुरुत्वाकर्षण और फ्रिक्शनल बल लग रहा है, इसके अंदर कोई भी फोर्स नहीं लग रहा है। There is a pair of balance forces on acting on it. इस पर संतुलित बलों की एक जोड़ी कार्य कर रही है। तो डी जो है हमारा क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन 84, Which hormone in our body help us to adjust to stress when we are angry, embarrassed or worried? जब हम, अ, इनमें से कौन सा जो है, अ, हार्मोन जो है रिलीज होता है कब, जब हम जो है क्रोधित या फिर लज्जित या फिर चिंतित होते हैं, तो कौन सा हार्मोन रिलीज करता है उस तनाव से जो है बाहर आने में मदद कर, बाहर आने में सहायता करता है। तो उसका करेक्ट आंसर क्या होगा? एड्रेनलिन, इंसुलिन, एस्ट्रोजन और thyroxine. A B C D. तो करेक्ट आंसर क्या है? एड्रेनलिन। ठीक है, adrenaline is correct answer. Adrenaline hormone जो है हमें तनाव से में समायोजन करने में सहायता प्रदान करता है।
अगला है which of the following represents a group of autotrophs. Autotrophs मतलब क्या होते हैं? जो स्वपोषी होते हैं। क्या होते हैं बेटा? जो स्वपोषी के एक समूह, तो अपना खाना खुद बनाते हैं, जिनमें आपके कह दिया जाए तो पर्णहरित पाया जाता है, यानी कि क्लोरोफिल जो है उसके अंदर पाया जाता है। वही क्या कर सकते हैं, अपना खाना खुद बना सकते हैं। एक बच्चा बोल रहा है सर मेरी मम्मी भी ऑटोट्रॉपिक है। मैंने कहा कैसे बेटा, वो भी अपना खाना खुद ही बनाती है किचन में। मैंने कहा तेरे मम्मी के यहाँ से आलू निकले हुए हैं? <laughs> नहीं ना, वो सब्जी तो मार्केट से ही लाके बनाती है ना, ठीक है, पकाती खुद है, खुद है, लेकिन प्रोडक्ट जो बना रही है वो तो मार्केट से ला रही है, खुद जो है प्रोड्यूस हो रहा है वो अलग बात है। चलिए, तो यहाँ पर जो है क्वेश्चन है कि इनमें से कौन से जो है ग्रुप है वो ऑटोट्रॉप्स है। अब यहाँ पर ये एक नाम दे रखा है एल्गी, हाँ एल्गी तो है ही, क्योंकि ब्लू ग्रीन एल्गी जो होती है ना, कवक वगैरह जो पानी के ऊपर जो है फैली हुई रहती है, सॉरी कवक नहीं शैवाल जो है पानी के ऊपर क्या होती है, फैली हुई होती है, और वो फोटोसिंथेसिस उसके ऊपर करती रहती है, तो अंदर से जो है ऑक्सीजन भी लेती है और न्यूट्रिएंट्स वगैरह भी एब्जॉर्ब कर लेती है, तो पानी के लिए ख़राब भी होती है शैवाल, शैवाल या फिर हम एल्गी कह सकते हैं। तो ये करती तो है फोटोसिंथेसिस, ये तो सही है, एल्गी सही है। कसकट्टा जिसको हम अमरबेल भी कहते हैं या फिर डॉडर भी कहते हैं, तो ये आपके फोटोसिंथेसिस नहीं करती है, ये कैसा है, पैरासाइटिक है, ठीक है, दूसरे के ऊपर लिपटी हुई रहती है और उसके अंदर के न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करती है, तो ऑटोट्रॉपिक नहीं है, हेटेरोट्रॉपिक है, स्वपोषी नहीं है, परपोषी है। तो जहाँ जहाँ ये कसकट्टा आ रहा है उसको तो गलत कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद में आपका मशरूम जो है यहाँ पर नाम दे रखा है, मशरूम और यीस्ट ये दोनों ही गलत हैं, ठीक है। मशरूम क्यों गलत है? क्योंकि मशरूम जो है ना ये ऐसे आ, ये फंगस है। क्या है बेटा ये फंगस, किसी डेड और डिकिंग सेप्रोफाइट से फंगस क्या करते हैं, सेप्रोफाइट्स होते हैं फंगस, फंगस कैटेगरी में से, जो क्या करते हैं कोई मरी हुई सड़ी हुई गली हुई चीज़ों के अंदर के पोषण को लेकर अपना जीवन पूर्ण करते हैं, ठीक है। उनकी लाइफ जो है कैसे चलती है, डेड और डिकेइंग मटेरियल से न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करते हैं, वो मशरूम्स होते हैं, ठीक है। तो हमारे राजस्थान में खुम्बिया वगैरह खूब मिलती है, वो भी एक तरह की क्या है, फंगस है, मशरूम्स है। तो ये आपका खाना जो है खुद नहीं बनाती है, तो ये भी गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर जो ये ऑप्शन है, एल्गी है, स्पिनच है, टोमेटो है, बनाना है, टोमेटो बनाना तो है ही क्योंकि ये जो है आपके प्लांट्स है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी, एल्गी, स्पिनच, टोमेटो और बनाना। अगला क्वेश्चन है question number 86, which of the following endocrine gland secrete sugar controlling hormone. Sugar को कंट्रोल करने वाला हार्मोन जो है बनाती है, तो शुगर को कौन कंट्रोल करता है? पेनक्रियाज, थायराइड, पिट्यूटरी, एड्रेनल।
बहुत ही सिंपल, इंसुलिन हार्मोन कौन रिलीज करता है? पेनक्रियाज रिलीज करती है, हाँ या ना? अग्न्याशय जो होती है वो आपके इंसुलिन रिलीज करती है और वही क्या करता है? शुगर को कंट्रोल करता है। इंसुलिन के जो इंजेक्शन वगैरह भी लगते हैं अगर बॉडी में ग्लूकोज का लेवल बहुत ज़्यादा हाई हो गया है तो। अगला है क्वेश्चन नंबर 87। क्वेश्चन नंबर 87 है, cereal such as wheat and gram are grown in an area, the soil of this area must be. वैसे अनाज जैसे कि गेहूं है, चना है, किसी एक खेत में जो है एरिया में उगाए रहे हैं, किसी क्षेत्र में उगा रहे हैं, तो वहाँ की मिट्टी जो है कैसी होगी या फिर कैसी होनी चाहिए? पहला है बोथ लोमी एंड सैंडी, दोमटी और रेतीली, क्ले यानी कि चिकनी मिट्टी, बोथ सैंडी एंड क्ले यानी कि रेतीली और चिकनी, और डी क्ले एंड लोमी, चिकनी और दोमटी दोनों। तो क्या हो जाएगा? डी, क्ले होनी चाहिए और लोमी होनी चाहिए, चिकनी और दोमटी मिट्टी होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, Which one of the following planets has no natural satellites of its own? तो सन के पास पास अर्थ से पहले वाले जो प्लेनेट है ना, उनके खुद के कोई नेचुरल सैटेलाइट है नहीं। सन इतना बड़ा है साइज में, उनके नेचुरल सैटेलाइट्स अपनी तरफ खींच लिए होंगे अगर स्टार्टिंग में होंगे तो भी, ठीक है। तो अर्थ से अर्थ जो है सबसे पास वाला जो है प्लेनेट है जिसके पास खुद के कोई ना कोई क्या है नेचुरल सैटेलाइट है, जैसे कि मून वगैरह है। आप बाकी आर्टिफिशियल तो जो है हमने खूब सारे छोड़ दिए हैं, पूरा पॉल्यूशन कर दिया है अर्थ के आस पास भी, अर्थ अंदर तो छोड़ो, जैसे कि मार्स है, यूरेनस है, वीनस है और जुपिटर है। तो यहाँ पर अर्थ के बाद में, अर्थ के सब पहले जो सन के बाद में क्या आता है, मरकरी और वीनस आता है। तो वीनस जो है यानी कि शुक्र जो है हमारा सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 89 है, select from the following set of ruminants. Ruminants क्या होते हैं? जो खाना एक बार अपने अंदर डालते हैं, देखते हैं कोई आ तो नहीं रहा तो फटाफट खाना खाए और भागे, फिर जैसे ही मिला कि हाँ अभी थोड़ा सिक्योर्ड है तो खाना वापस निकालते हैं, फिर थोड़ा चबाते हैं, फिर उसको अच्छे से डाइजेस्ट करके फिर अंदर डालते हैं, जिनके चार पेट पाए जाते हैं जैसे गाय वगैरह है, ठीक है। तो इनमें से कौन सा रूमिनेंट यानी कि जुगाली करने वाले का जो है एक समूह है? तो यहाँ पर कैट, बिल्ली जुगाली नहीं करती, बफेलो, काउ, डियर ये तो सही है, कुत्ता जुगाली नहीं करता है, ठीक है। तो बी जो है यहाँ पर सही आंसर होगा। जुगाली के समझते हो ना, पहले खा लेती फटाफट, बैठे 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 गाय को देखा हो करते ऐसे करते रहती है, गाय है बकरी है, यम, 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 इस तरह से, है ना। तो जुगाली या फिर रूमिनेंट्स कौन से होते हैं, ये वाले जो ग्रुप था मैंने आपको बता दिया।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 90, इसमें पूछा गया है which one of the following sets is the combination of organs of the human digestive system that do not carry out any digestive function. ऐसा कौन सा ऑर्गन है जहां बिल्कुल भी डाइजेशन नहीं हो रहा हो? ठीक है, तो यहाँ पर ब्यूकल कैविटी, ईसोफेगस और लार्ज इंटेस्टाइन। ब्यूकल कैविटी में तो डाइजेशन होता है, मैंने कहा था सलाइवा रिलीज होता है, ठीक है, यहाँ पर डाइजेशन होता है। यहाँ बुकल कैविटी आ गया, यहाँ ब्यूकल कैविटी आ गया, ठीक है। मुख गुहा मतलब ये वाला पार्ट, इसमें डाइजेशन होता है। कैसे होता है डाइजेशन? जो आपका सलाइवा होता है ना, सेलिवरी ग्लैंड होती है मुंह में, वो आपके सलाइवा रिलीज करती है। सलाइवा के अंदर होता है सेलिवेरी एमिलेज, जो किसको किस में कन्वर्ट करता है? स्टार्च को शुगर में, सिंपल शुगर्स में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो ईसोफेगस है, यहाँ से सिर्फ खाना आगे भेजेगा। लार्ज इंटेस्टाइन जो है डाइजेस्ट कुछ नहीं करती, खाली एब्जॉर्ब करती है मिनरल्स को और वाटर को, खनिज को और जल को जो है अवशोषित करती है, एब्जॉर्ब करती है। और रेक्टम जो है क्या करता है, मलाशय क्या करता है, खाने को जो वेस्ट प्रोडक्ट है उसको थोड़ी देर क्या करता है, स्टोर करके रखता है, थोड़ी देर बस स्टोर करके रखता है। जैसे ही वो पार्ट भर जाता है तो हम जो है पेट को खाली करके आ जाते हैं। समझ में आ गया ना? तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी। बी अपना करेक्ट आंसर है। क्या हुआ? हाँ ठीक है। अगला, पोलियो इज कॉज्ड बाय, तो पोलियो, पोलियो क्या है? फंगी है, प्रोटोजोआ है, बैक्टीरिया है। तो पोलो, पोलियो एक वायरस है, पोलियो इज वायरस यानी कि विषाणु है, उस कैटेगरी से है। Which one of the following is not a conductor of electricity? Electricity का कंडक्टर नहीं होगा, कौन नहीं होगा? डिस्टिल वाटर नहीं होगा, अभी डिस्कस किया हमने। एच टू ओ जो है कौन से स्टेट में है? लिक्विड स्टेट में है। इसमें कोई भी सॉल्ट वगैरह अगर डाल दिए जाए तो वो गुड कंडक्टर होगा, या फिर बारिश का पानी जो है उसमें भी आते वक्त जो उसके अंदर मिनरल्स ऐड हो जाते हैं तो भी वो क्या होता है, गुड कंडक्टर है। लेकिन डिस्टिल वाटर बिल्कुल भी गुड कंडक्टर नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर 93 है, there are two planets in our solar system. अपना जो सोलर सिस्टम है उसके अंदर दो ऐसे प्लैनेट हैं जो ईस्ट टू वेस्ट घूमते हैं, बाकी सारे वेस्ट टू ईस्ट घूमते हैं। जैसे अपनी अर्थ है ना, वो भी वेस्ट टू ईस्ट घूमती है, तभी सन हमको ईस्ट से वेस्ट जाता हुआ दिखाई देता है। जैसे आपने देखा होगा कि बस में जब हम चल रहे होते हैं तो हम तो आगे जा रहे हैं, पेड़ वगैरह में पीछे जाते हुए दिखाई देते हैं, है ना। लेकिन <laughs> ये ऐसे दो प्लैनेट है जिनमें सूरज पश्चिम से उगता है, ठीक है।
तो ये भी पॉसिबल है। तो मैंने इसकी क्या ट्रिक बताई थी, जिसके पीछे क्या आता हो, अस और अस, वो जाते हैं फस। अस और अस किसके पीछे आ रहा है, वीनस और यूरेनस, तो ये उल्टे घूमते हैं। ठीक है, यूरेनस को कहते हैं अरुण, जो कि सूर्य भगवान का सारथी है, और शुक्र जो है देव रा, जो है राक्षसों के गुरु जो है वो कौन है, शुक्र है। चलिए अगला क्वेश्चन है, द इस चैप्टर में ये भी क्वेश्चन आता है, मॉर्निंग स्टार किसको कहते हैं, इवनिंग स्टार किसको कहते हैं, तो वीनस को ही कहते हैं, ये भी ध्यान रखना आप। The major excretory product in human being is, human being का मेन जो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है वो क्या है, अमोनिया है, यूरिक एसिड है, अमोनियम क्लोराइड है, या फिर यूरिया है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है कि जो यूरिया है वो मेनली जो है ह्यूमन का एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है, बॉडी से बाहर जो है हम यूरिया को छोड़ देते हैं और प्लांट के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है यूरिया, एक तरह से खाद का काम करता है। ठीक है, अगला, which one of the following takes place when water transform from liquid to gaseous phase. तो इनमें से कौन सी चीज जो हो रही होती है जब आपका पानी तरल से गैसीय चरण में बदल रहा होता है। ठीक है, तरल मतलब द्रव अवस्था में से गैसीय अवस्था में से जा रहा होता है, द्रव अवस्था में से गैसीय अवस्था में जा रहा है। तो यहाँ सीधी सी बात है कि भाई जो चेंज इन स्टेट आ रहा है, ठीक है, उसके कण जो होंगे वो क्या हो जाएंगे, जो द्रव होता है ना उसमें कण पास पास में होते हैं और गैस के अंदर कण जो है दूर दूर हो जाते हैं। आपने डायग्राम देखा होगा, बड़ा पॉपुलर डायग्राम है कहीं ना कहीं बुक में। जो सॉलिड होता है आपके, उसके पार्टिकल बहुत ज़्यादा पास पास में होते हैं, जो लिक्विड होता है उसके पार्टिकल थोड़े दूर होते हैं द्रव के, और जो गैस होता है उसके पार्टिकल और भी ज़्यादा दूर होते हैं। तो इसी सॉलिड है, ये लिक्विड है, ये गैस है, ये ठोस है, ये द्रव है और ये गैस है। ठीक है, अब देखो यहाँ पर जब वो लिक्विड से गैस में परिवर्तित हो रहा है तो उसके पार्टिकल के बीच में जो स्पेस है, डिस्टेंस बिटवीन द पार्टिकल क्या हो जा रही है, चेंज हो रही है, कणों के बीच की दूरी क्या हो जाती है, बदल जाती है, परिवर्तित हो जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, 95 का बी। 96 है, which of the following groups contains all synthetic substances. इनमें से कौन सा ग्रुप है जिसके अंदर सारे के सारे जो है कृत्रिम पदार्थ हैं। सिंथेटिक सब्सटेंसेस को हम हिंदी में क्या कहते हैं, कृत्रिम पदार्थ या मानव निर्मित जो है पदार्थ है या रेशे हैं। तो यहाँ पर देखो सारे कृत्रिम होने चाहिए। वूल तो प्राकृतिक है, ये होगा नहीं, कॉटन प्राकृतिक ये होगा नहीं, और वूल भी प्राकृतिक है, ये होगा नहीं, नेचुरल है ये, है ना। ऊन जो है कैसी है, प्राकृतिक है, नेचुरल है, ये भी नेचुरल है, ये भी नेचुरल है। किसमें नेचुरल बिल्कुल भी नहीं है, पीवीसी, पॉलीथीन और बेकेलाइट, ये सारे के सारे सिंथेटिक सब्सटेंस है, तो इसमें सी जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। डायबिटीज इज कंट्रोल्ड बाय, भाई साहब ये क्वेश्चन तो बहुत बार आ गया, दो तीन बार हमने एक तरह से इसको डिस्कस कर लिया। डायबिटीज यानी कि मधुमेह, इसको किससे कंट्रोल किया जाता है, तो पेन पेनक्रियाज क्या रिलीज करती है, इंसुलिन रिलीज करती है, जिससे कि हम जो है डायबिटीज को कन्वर्ट कर सकते हैं, जो ग्लूकोज को ग्लैकोज, ग्लाइकोजन में शायद कन्वर्ट कर देते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, which of the following is correct और are correct example of non contact force. निम्नलिखित में से कौन सा गैर संपर्क बल का उदाहरण जिसमें हम टच नहीं कर रहे, बिना टच किए कर रहे हैं। तो फोर्स एंड प्रेशर चैप्टर में से क्वेश्चन है, तो बिना टच किए कोई काम हो रहा है तो इसमें ग्रेविटेशनल फोर्स है, और following is example of non contact force. Muscular force तो कॉन्टैक्ट फोर्स है, ग्रेविटेशनल फोर्स जो है बिना कॉन्टैक्ट के भी लग जाता है, तो बी भी सही है, यहाँ पर सही है, सी भी सही है, मैग्नेटिक फोर्स, तो बोथ बी एंड सी, अगर बी एंड सी लिखे यहाँ पर तो डी ऑप्शन अपना करेक्ट है। ठीक है, बी और सी दोनों, तो अपना क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 99 है, which one of the following metal burns if kept in air. Air में, हवा में खुला छोड़ दे धातु जो है जल्दी से आग पकड़ लेगी, तो सोडियम है, तभी तो उसको केरोसिन में रखा जाता है। एयर के अंदर रखोगे सोडियम ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके Na2O sodium oxide बना देगा। और यहाँ पर अगर इसके अंदर वायु में से इसको क्या मिल गया, जल जो है इसको गैसियस स्टेट में भी मिल जाएगा ना, तो भी क्या बना देगा, ये जल के सोडियम हाइड्रोक्साइड बना देगा, और साथ में हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी, तो ये जो गर्मी साथ में इसमें उत्सर्जित होती है, हीट साथ में रिलीज होती है, तो हाइड्रोजन गैस अगर हीट पकड़ लेगी तो ब्लास्ट भी हो सकता है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, D sodium. Last question of science, which which one of the following gases burn with a pop sound. और ये जो हाइड्रोजन गैस निकली है वो कौन से साउंड के साथ जलती है, पॉप साउंड के साथ जलती है। ओके बच्चा, बेटा और बच्चा बेचा। <laughs> ओके बच्चों, चलिए।